हेलो दोस्तों, welcome back to PMF IAS environment video lecture series. आप सभी का इस एनवायरनमेंट की वीडियो लेक्चर सीरीज में स्वागत है। आप जानते हैं कि एंटायर सीरीज जो है वो PMF IAS environment booklet 2024-2025 के बेसिस पर हम लोगों ने डिजाइन करी है and the entire series is presented by me. मेरा नाम दोस्तों ऋषभ है। ये वीडियो सेवेंथ है, यानी कि एंटायर वीडियो सीरीज में ये सातवीं वीडियो है जिसके अंदर हम लोग chapter three of the PMF IAS environment booklet को कवर करने वाले हैं, that is functions of the ecosystem. और ये पार्ट वन है वीडियो का। टेबल ऑफ कंटेंट्स में आप चेक कर सकते हैं फंक्शंस ऑफ इकोसिस्टम के अंदर जैसे इकोलॉजिकल सक्सेशन क्या है उसको डिस्कस करेंगे आज, और होम्योस्टेसिस क्या है उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। वैसे तो इकोसिस्टम के कई सारे फंक्शंस हैं दोस्तों, इकोसिस्टम को कोई एक फंक्शन नहीं है, बहुत सारे फंक्शंस हमारे लिए परफॉर्म करता है हमारा इकोसिस्टम, जहां पे बायोटिक एंड एबायोटिक का इंटरेक्शन पॉसिबल हो पाता है। जिसमें सबसे पहला होता है इकोलॉजिकल सक्सेशन, दूसरा होता है होम्योस्टेसिस, तीसरा है energy flow and the last one is your nutrient cycling या फिर बायोजियोकेमिकल साइक्लिंग। इन दोनों को हम लोग लेटर पोर्शंस में कवर करेंगे वीडियो के, बट आज की इस करंट वीडियो के अंदर हम इकोलॉजिकल सक्सेशन और फीडबैक कंट्रोल मैकेनिज्म यानी कि जो होम्योस्टेसिस का कंसेप्ट है उसके बारे में बात करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं अब इकोलॉजिकल सक्सेशन की। देखिए जो सक्सेशन है ना, बहुत ही लेमैन टर्म्स में पहले मैं आपको समझाऊंगा, फिर हम लोग टेक्निकल टर्म्स में बात करेंगे। सक्सेशन वर्ड को अगर आप समझना चाहें तो इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, सक्सेसर से निकला है। और सक्सेसर कौन होता है? उत्तराधिकारी। जैसे पहले राजा रजवाड़े होते थे, आप जानते हैं, तो राजा का बेटा जब उत्तराधिकारी बनता था या फिर कोई और उत्तराधिकारी बनता था, यानी कि एक राजा जब अपना पूरा टाइम पीरियड बिता लेता था, उसके बाद उसका पुत्र जो है या आगे का जो सक्सेसर है वो उस चीज को चलाता था। यानी every time the king was replaced, या वो जो राजा था वो रिप्लेस होता चले जाता था और हर बार एक नया उत्तराधिकारी आता चले जाता था। सिमिलरली इकोलॉजिकल सक्सेशन का मतलब क्या है? एनवायरनमेंट के अंदर, इकोलॉजी के अंदर ऐसा ही सेम प्रोसेस होता है। एक स्पीशी जो है वो रिप्लेस होती चली जाती है बाय दूसरी स्पीशी और हर बार एक नया उत्तराधिकारी आता चले जाता है। कब तक ऐसा होता रहता है? जब तक एक ऐसा उत्तराधिकारी ना आ जाए जो पूरे के पूरे किंगडम को बेहतर तरीके से संभाल सके। मेरे कहने का मतलब है जब तक कोई ऐसी स्पीशी ना आ जाए जो बिल्कुल स्टेबल हो जाए, जो इक्विलिब्रियम में आ जाए, जो ऐसी सिचुएशन में आ जाए कि एनवायरनमेंट के साथ अडेप्ट कर जाए, तब तक उत्तराधिकारी नया आता ही चले जाता है। और इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? इकोलॉजिकल सक्सेशन। ये इकोलॉजिकल सक्सेशन की जो शुरुआत है आप देखेंगे यहां से होगी और अंत इसका जो होगा वो फॉरेस्ट की तरफ होगा, जो कि एक क्लाइमेक्स कम्युनिटी है। अब हम थोड़ी टेक्निकल टर्म्स पे बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट पढ़िएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
An important characteristics of all communities is that their composition and structure constantly change. अगर मैं आज के मॉडर्न ह्यूमन की बात करूं या हम लोग आपस में एक दूसरे की बात करें तो आज से करोड़ों साल पहले अगर आप देखोगे तो यार हम लोग इस तरीके के नहीं थे जैसे आज हैं। तो यानी कि अगर आप देखो एक समय जानवर था, फिर धीरे धीरे एवोल्यूशन हुआ, धीरे धीरे जो है रिप्लेसमेंट हुआ और आज हम जिस तरीके के हैं वो इसी वजह से मौजूद है क्योंकि कॉन्स्टेंटली एक सक्सेशन का प्रोसेस इवॉल्व होता हुआ आया है। कॉन्स्टेंटली जो कम्युनिटीज हैं वो रिप्लेस करती हुई आई हैं। यानी कि मैं ये कहना चाहता हूं कि स्पीशीज का जो कंपोजिशन है वो चेंज होता चले जाता है over the period of time in a particular area, that is also या that is known as ecological succession. और याद रखिएगा ये जो चेंज है वो ऑर्डरली है, सीक्वेंशियल है और पैरेलल है। चलिए इसको समझते हैं क्या बोला जा रहा है। देखिए मैं मान के चलता हूं, आप इसको ऐसे समझिए, एक एरिया है ये, दिस एरिया, और यहाँ पे अभी अभी लावा जो था वो निकला था और लावा जो है वो कूल हो चुका है, यानी कि लावा ठंडा पड़ चुका है। वॉल्केनो इरप्ट हुआ, लावा आया, लावा जो है ठंडा पड़ गया है और आप जानते हैं लावा जब ठंडा पड़ जाता है तो वो रॉक की फॉर्मेशन ले लेता है। तो यानी कि मैं बात कर रहा हूं एक ऐसे रॉक की जो बैरन है, यानी कि यहाँ पे अभी कोई लाइफ नहीं है, कुछ मौजूद नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक रॉक का हिस्सा है जो कि लावा ठंडा होने के बाद बना है। अब होगा क्या है, यहाँ पे धीरे धीरे आप देखेंगे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो डेवलप होना स्टार्ट होते हैं सबसे पहले। फिर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बाद आप नोटिस करेंगे कि अलग अलग स्पीशीज जो हैं वो ऑर्डरली चेंज होती चली जाएंगी। अब मैं ये जो ए बी सी डी लगा रहा हूं इसका मतलब क्या है, सीक्वेंशियल, यानी कि उत्तराधिकारी, हर बार एक नई स्पीशी आती जा रही है इस एरिया में। तो एक बार है ए, एक बार है बी, एक बार है सी, एक बार है डी और फाइनली सबसे अंत में आती है ई। चलिए इसी से हम लोग पूरा इकोलॉजिकल सक्सेशन को आराम से समझते हैं। मैंने क्या बोला, बैरन लैंड, बैरन लैंड पे जो वॉल्केनो ठंडा पड़ा उस पर, उस रॉक पे पर्टिकुलरली उस जगह पर सबसे पहले कौन आए, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। ये जो सबसे पहले इस एरिया की तरफ आते हैं, ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहली बार उस एरिया में उस सक्सेशन के प्रोसेस को स्टार्ट करने वाली जो स्पीशीज होती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम कहते हैं pioneer, pioneer community, pioneer species. आगे हम लोग इसको और डिटेल में देखेंगे, बट एक चीज याद रखिएगा, सबसे पहली बार उस एरिया के प्रोसेस में सक्सेशन का प्रोसेस स्टार्ट करने वाली जो स्पीशी है उन्हें हम कहते हैं pioneer. First thing first. Second point, अब देखिए होता यह है कि जब यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आए हैं तो उस समय एक एनवायरमेंटल स्टेट होगी। एनवायरमेंटल स्टेट मतलब जिस समय माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उधर आए होंगे तो उस समय का एक एनवायरमेंट होगा, जैसे वहां का पीएच लेवल, वहां का रेनफॉल, वहां का टेम्परेचर, वहां पे क्लाइमेटिक कंडीशंस, तो वहां का एक टेम्परेचर की स्टेट होगी। और मैं उस एनवायरमेंटल स्टेट को मानता हूं कि वो एक्स स्टेट में है आज, यानी जिस समय माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उधर आए तो वो एक्स स्टेट के अंदर मौजूद है क्या आपके एनवायरमेंटल कंडीशंस में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। अब क्या हुआ, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं धीरे धीरे ये मरेंगे, ठीक है। जब ये धीरे धीरे मरेंगे तो क्या होगा, आप जानते हैं ऑर्गेनिक मैटर प्रोड्यूस होगा, डिकम्पोजिशन होगा, ह्यूमस बनेगा, कुछ भी ऐसा हो सकता है। सो इन शॉर्ट मैं आपसे ये कह सकता हूं कि नहीं कह सकता कि सॉइल फॉर्मेशन होगा। अच्छा, सॉइल फॉर्मेशन के साथ साथ एक और चीज होगी, अगर आप लोग नोटिस कर पा रहे हैं यहाँ पे कि ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जब ये मर जाएंगे, ह्यूमस क्रिएट कर देंगे, सॉइल क्रिएट कर देंगे, तो वहां के एनवायरमेंटल स्टेट को भी चेंज कर देंगे, क्योंकि अब पीएच अलग हो जाएगा सॉइल का, हो सकता है कि बेसिक हो जाए, हो सकता है एसिडिक हो जाए। अब वहां पे ह्यूमस की एक नई लेयर आ गई है, फर्टिलिटी अलग हो जाएगी, जो न्यूट्रिएंट कंटेंट्स हैं वो बदल जाएंगे। मेरे कहने का मतलब है वहां के इर्द गिर्द का टेम्परेचर, क्लाइमेटिक कंडीशंस, ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस, सैलिनिटी का लेवल, सब कुछ चेंज हो जाएगा। कहां? जब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स खत्म होना स्टार्ट होंगे। तो जैसे ही एनवायरमेंटल स्टेट एक्स से वाई की तरफ जाएगी, यानी कि there is a change in the environmental state, तो होगा ये कि अब ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो इस स्टेट के लिए बने थे, यानी एक्स स्टेट में जिंदा रह पा रहे थे, वो वाई स्टेट में जिंदा नहीं रह पाएंगे। हेंस जब वो वाई स्टेट में जिंदा नहीं रह पाएंगे तो नई तरीके की स्पीशी डेवलप होगी, और ऐसी स्पीशी जो है वो इस एनवायरमेंटल स्टेट के लिए क्या होगी, better adapted, better occupied, better ready. तो यानी कि एक कम्युनिटी जो है वो वाई तरीके के एनवायरमेंटल कंडीशंस में जिंदा रह पाएगी। बट जैसा कि आप जानते हैं कि हर बार एक प्रोसेस है क्या कि अब ए कम्युनिटी भी मरेगी, चीजों में चेंजेस आएंगे, धीरे धीरे एनवायरमेंटल प्रोसेस जो है वो अलग होगा, CO2 ज्यादा रिलीज होगा, बहुत सारी चीजें धीरे धीरे चेंज होती रहती है because it is a gradual process. और एनवायरमेंटल कंडीशन अब जेड बन जाएगी, इस जेड कंडीशंस में ए सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, हेंस बी कम्युनिटी जो है वो जेड तरीके के एनवायरमेंटल कंडीशंस में जिंदा रह पाएगी। और ऐसा कब तक चलता रहेगा? ऐसा तब तक चलता रहेगा जब तक अंत में आने वाली जो स्पीशी है वो एक क्या ना हो जाए, एक क्लाइमेक्स स्टेज पे ना पहुंच जाए, यानी कि एक ऐसी बेटर अडेप्टेशन ना पाले कि वो उस एनवायरमेंट के अंदर स्टेबलाइज हो जाए। जब तक एनवायरमेंट बदलेगा और स्पीशीज अगर उसमें जिंदा नहीं रह पाई तो वो चेंज हो जाएंगी by a sequential next particular तरीके की स्पीशीज के द्वारा।
इसी प्रोसेस को इकोलॉजिकल सक्सेशन कहा जाता है। सो, देखिए, अगर मैं आपको इस दोबारा से इस पूरे प्रोसेस को बताऊं तो आप ये समझ पा रहे हैं कि this is a orderly process, यानी कि ये होता चले जाता है। कब तक होता चले जाता है? जब तक पाइनियर कम्युनिटीज से क्लाइमेक्स स्पीशीज तक ना पहुंच जाए। यानी पाइनियर वो जो सबसे पहली बार आई और सबसे अंत की सबसे मैच्योर, सबसे बेहतरीन, सबसे बेहतरीन तरीके की अडेप्टेशन पाने वाली स्पीशीज जो है वो क्लाइमेक्स है। तो पाइनियर से क्लाइमेक्स तक का जो सफर है, इस पूरे सफर को ऑर्डरली प्रोसेस बोला जाएगा। फिर आप देखो सीक्वेंशियल है, ऐसा नहीं हो सकता कि डायरेक्टली पाइनियर से क्लाइमेक्स आ जाए। पाइनियर से माइक्रो ऑर्गेनिज्म से ए कम्युनिटी आएगी, फिर बी आएगी, फिर सी आएगी, फिर डी आएगी, फिर लास्ट में जाके क्लाइमेक्स आएगा। यानी कि it is a sequential and this is also a parallel process. Now parallel क्यों बोल रहा हूं मैं कि जैसे जैसे स्पीशीज चेंज हो रही है वैसे वैसे एनवायरमेंट की स्टेट भी चेंज हो रही है, और जैसे जैसे एनवायरमेंट की स्टेट चेंज हो रही है वैसे वैसे न्यू स्पीशीज भी आती चली जा रही हैं। मेरे कहने का मतलब यहाँ पे ये है, अगर मैं आपको और लेमैन टर्म्स में बताऊं, देखिए एक समय था, अगर आप नोटिस करेंगे दिल्ली के अंदर जो स्पैरो है, छोटी वाली जो चिड़िया है, वो गायब हो गई थी, बिल्कुल गायब हो गई थी, एक्सटेंट की कगार पे आ गई थी, देखने को नहीं मिल रही, बट अब दोबारा से देखने को मिल गई है। तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि सौ डेढ़ सौ साल बाद ये वापस जो आई है, यानी कि एक नई तरीके की बेटर अडेप्टेड स्पैरो या बेटर अडेप्टेड चिड़िया जो है वो आई है। या फिर मैं ये बोल सकता हूं कि आप अगर नोटिस करो, हम ह्यूमंस जो हैं आज दिल्ली के एयर पोल्यूशन में जिंदा हैं। हो सकता है आज से एक करोड़ साल बाद या दस हजार साल बाद, कुछ हजारों सालों बाद ऐसा हो सकता है कि हमारे जो लंग्स हैं वो इस तरीके से अडेप्टेड हो जाएं कि हम इसी दिल्ली के गंदे पोल्यूशन में भी बेटर तरीके से जी पाएं। So you never know what changes can occur. But याद रखिएगा इकोलॉजिकल सक्सेशन का मतलब क्या है, हर बार एक नई बेटर कम्युनिटी आती चली जाती है और पिछली बार से वो बेटर होती है, बेटर अडेप्टेड होती है और उस एनवायरनमेंट में ज्यादा अच्छे से जी पाती है। दैट इज वाई याद रखिएगा एनवायरनमेंट भी चेंज होगा, स्पीशीज भी चेंज होंगी, स्पीशीज चेंज होंगी, एनवायरनमेंट भी चेंज होगा। And this gradual and fairly predictable change in the species composition is nothing but your ecological succession. तो ये स्पीशीज के अंदर जो बदलता हुआ चेंज है, ये बदलती हुई स्पीशीज का कंपोजिशन है, इसी को हम इकोलॉजिकल सक्सेशन कहते हैं। और याद रखिएगा ये प्रोग्रेसिव सीरीज है जब तक stable mature climax community develop नहीं हो जाती है। तो अब बात करनी पड़ेगी आपको what is the aim of ecological succession. Aim ही क्या है, इकोलॉजिकल सक्सेशन क्यों हो रहा है? देखिए aim of the ecological succession is to reach equilibrium. Equilibrium वैसे एक इकोनॉमिक्स का टर्म है बट हर जगह इस्तेमाल किया जा सकता है। इक्विलिब्रियम का मतलब होता है स्टेट ऑफ बैलेंस, एक ऐसी स्थिति जहां से एनवायरनमेंट और उसमें रहने वाली स्पीशीज जो है एक बैलेंस मेंटेन कर लेती हैं। जैसे आपने तराजू देखा होगा बिल्कुल बराबर हो जाए, उसी को हम इक्विलिब्रियम कहते हैं, उसी को हम स्टेट ऑफ बैलेंस कहते हैं। इकोसिस्टम के अंदर जब ये अचीव हो जाता है तो हम उसको क्या बोलते हैं कि इकोलॉजिकल सक्सेशन का प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो चुका है, यानी क्लाइमेक्स कम्युनिटी आ चुकी है। और याद रखिएगा जो प्रेजेंट डे कम्युनिटीज जो आज जो भी आपको देखने को मिल रही हैं, ये एक सीरीज ऑफ सक्सेशन की स्टेजेस से निकल के आई हैं। सालों साल, मिलियंस ऑफ ईयर्स इसमें सक्सेशन का प्रोसेस हुआ है।
तो ये बात ध्यान रखिएगा, सक्सेशन एक orderly sequential and parallel process है। अच्छा, हर एक कम्युनिटी जो है वो इस तरीके की कंडीशंस क्रिएट करते हैं ताकि अगली कम्युनिटी जो है वो बेटर तरीके से थ्राइव कर सके, सर्वाइव कर सके। जैसे फॉर एग्जांपल अर्ली कॉलोनाइजर्स, यानी कॉलोनाइजर मतलब जो यहाँ पे, जैसे फॉर एग्जांपल ये बैरन लैंड है, यहाँ पे मान लीजिए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आए, फिर उसके बाद छोटी छोटी ग्रासेस हो गई। अब ये जो अर्ली कॉलोनाइजर्स हैं, क्योंकि बहुत इनिशियल फेज में आपको ग्रासेस देखने को मिलेंगी और लास्ट में तो आप जानते हैं फॉरेस्ट बनता है। अगर मैं क्लाइमेक्स की बात करूं तो बोल रहे early colonisers like grasses might add nutrients to the soil, यानी कि ये सॉइल के अंदर थोड़ा सा न्यूट्रिएंट ऐड कर देंगे। आप कैसे ऐड कर देंगे सॉइल के अंदर? आप जानते हैं कि ग्रासेस क्या है, again they are like nothing but the organic matter, और ये ऑर्गेनिक मैटर का जब डिकम्पोजिशन होगा, ह्यूमस बनेगा, लेयर्स बनेंगी, सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ेगी, ये हम पहले भी बात कर चुके हैं। सो नेक्स्ट जो श्रब्स एंड ट्रीज आएंगे जिनको ज्यादा न्यूट्रिएंट की जरूरत है, उनके लिए आसानी हो जाएगी। जब ट्रीज आ जाएंगे तो नीचे वाले प्लांट्स के लिए भी बेटरमेंट हो जाएगा क्योंकि उनको शेड मिल जाएगी। यानी हर बार जो स्पीशी आती है वो दूसरी और नई तरीके की स्पीशीज को जन्म देने के लिए बेटर अडेप्टेशन के प्रोसेस को लाती है। हर बार ऐसा होता चले जाता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, the first species to colonize in an area is pioneer community. देखिए, सबसे पहली बार जो स्पीशी आती है फर्स्ट टाइम इस सक्सेशन के प्रोसेस को स्टार्ट करती है, फर्स्ट टाइम, तो उसको क्या बोलो, पाइनियर। और जनरली जो ये पाइनियर होते हैं कौन होते हैं, मॉसेज एंड लाइचेंस या लिकेंस भी बोला जाता है। तो याद रखिएगा, जो आपके बैक्टीरिया फंगी का एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, एल्गे का एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, मॉसेस जो हैं, ये सब जो हैं अर्ली कॉलोनाइजर्स होते हैं और इनको हम लोग क्या बोलते हैं, they are the one those come in the first place and start the process of succession, that is known as pioneer. और सबसे अंत में कौन होते हैं आप जानते हैं, क्लाइमेक्स कम्युनिटी, क्लाइमेक्स स्पीशी, जो बहुत ज्यादा स्टेबलाइज होती है, बहुत ज्यादा मैच्योर होती है, बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स होती है और लॉन्ग लास्टिंग होती है, क्योंकि कॉम्प्लेक्स होती है, मैच्योर होती है, बेटर अडेप्टेड होती है एनवायरनमेंट में, तो एकदम से चेंज नहीं हो सकती, यानी कि वेल डेवलप्ड फॉरेस्ट। अच्छा, जैसा कि मैंने आपको बताया था पिछले एग्जाम्पल में कि सबसे पहले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आए, फिर ए कम्युनिटी आई, फिर बी आई, फिर सी आई, फिर D I, and finally last में जो क्लाइमेक्स कम्युनिटी थी वो थी ई। ई को हमने क्लाइमेक्स बोल दिया, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को हम लोगों ने फर्स्ट स्पीशी यानी कि पाइनियर बोल दिया। ये बीच की स्पीशीज जो डेवलप होती चली जा रही हैं सालों साल, इनको क्या बोला जाएगा? इनको बोला जाएगा सीरल कम्युनिटी। याद रखिएगा, दे आर ट्रांजिशनल कम्युनिटी, यानी कि पाइनियर से क्लाइमेक्स के बीच में जो स्पीशीज पड़ती हैं इनको बोला जाता है सीरल कम्युनिटी। और ये रही सक्सेशनल स्टेजेस और सेरे, and these transitional communities are known as seral community. क्या ये बात आपको क्लियर है? चलिए एक क्वेश्चन को समझते हैं, what is the end of succession, कहां रुकेगा सक्सेशन? अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, मेरे को इसका जवाब दो। आज हम जो मॉडर्न ह्यूमंस हैं, क्या हम क्लाइमेक्स हैं, हाँ या ना? आपका आंसर क्या है? आप बोलते हो हाँ तो ये बात भी सही है, आप बोलते हो ना तब भी आप सही हो, बट पर्सपेक्टिव का गेम है। अब चलो मैं आपको बताता हूं। मैं कहता हूं हाँ, हम एक क्लाइमेक्स कम्युनिटी हैं। क्यों? क्योंकि आज के पर्सपेक्टिव में अगर आप देखोगे हमसे ज्यादा mature climax, complex, long lasting species नहीं है। तो हम एक सिक्वेंशियल ऑर्डर के बाद आए हैं। एंड यस, जो हम आज की डेट में हैं Homo sapien sapien, this, this particular species is a kind of a climax community. But अगर मैं आपसे बोलूं आज के पर्सपेक्टिव से आप ये देख रहे हो ना, आज से एक लाख साल बाद हम लोग तो नहीं रहेंगे ऑब्वियसली, बट एक लाख साल बाद हम किस तरीके से दिखेंगे, हम किस तरीके से होंगे, हमारी सीरीज, हमारी जो स्पीशीज है वो किस तरीके से मिलेगी, वो हमें आइडिया नहीं है अभी तक। तो आने वाले करीबन करीबन एक लाख साल में कुछ चेंज आएगा। तो हो सकता है एक लाख साल बाद अगर हम अपने आप को देखें तो हम उस समय अपने आप को क्लाइमेक्स कहें और आज की हमारी ही स्पीशी क्या बन जाए, सीरल। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूं? कि आज के पर्सपेक्टिव से अगर आप ह्यूमंस को देखते हो, यानी कि मैं मान के चलता हूं यही एंड है, तो हम क्लाइमेक्स हैं। बट आप जानते हो सक्सेशनल जो है रुकने वाला प्रोसेस नहीं है। सक्सेशन ऐसा नहीं है कि रुक जाए, सक्सेशन तो होता चले जाएगा, आगे बढ़ता चले जाएगा। हर एक बार एनवायरमेंट चेंज होगा तो नई स्पीशी आती चली जाएगी और बेटर अडेप्टेशन होती चली जाएगी। ये आने वाली जो सीक्वेंशियल स्पीशीज है, हो सकता है एक लाख साल बाद ह्यूमंस बिल्कुल अलग तरीके के दिखें, बाकी जो एनिमल्स हैं वो अलग तरीके के दिखें, हो सकता है चिंपैंजी जो है वो ह्यूमंस में कन्वर्ट हो जाए। वी नेवर नो क्या होने वाला है। बट एक बात पक्की है कि एक लाख साल बाद अगर हम इसी प्रोसेस को दोबारा से देखेंगे तो उस समय जो हम होंगे वो क्लाइमेक्स होगा और हम आज की इस स्पीशी को क्या बोल देंगे, सीरल, क्योंकि ये फिर ट्रांजिशनल में काउंट हो जाएगी। तो याद रखिएगा, what is the end goal of succession? To reach climax, to reach stability, to reach equilibrium. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अच्छा, आप पहचानोगे कैसे कि क्लाइमेक्स आ गया है कि नहीं आ गया है? बोलने का मतलब है कि मुझे कैसे पता कि क्लाइमेक्स है या ट्रांजिशनल है या ये पाइनियर है, कैसे देख के बताओगे? अब सुनिए, इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। जैसे अगर प्रोडक्टिविटी बढ़ जाए तो बोलो क्लाइमेक्स है। अगर न्यूट्रिएंट्स रिजर्वायर में से शिफ्ट हो जाएं, यानी कि रिजर्वायर जैसे फॉर एग्जांपल आप बोलिए सल्फर जो है वो स्टोर्ड है, कहां पे स्टोर्ड है? आ, कोयले के रूप में, नीचे बायोमास के रूप में स्टोर्ड है। अगर वो वहां से निकल जाए, यूज हो जाए, रिजर्वायर में से शिफ्ट हो जाए न्यूट्रिएंट्स, तो बोलो हाँ। क्यों? क्योंकि देखो शिफ्ट कब होंगे न्यूट्रिएंट्स नीचे से? फॉस्फोरस है जो रॉक्स के अंदर पाया जाता है, या सल्फर है, या नाइट्रोजन है, ये शिफ्ट कब होंगे? जब स्पीशीज ज्यादा अच्छे से अडेप्टेशन में होंगी। तो अगर रिजर्वायर में से न्यूट्रिएंट शिफ्ट हो रहे हैं, इसका मतलब स्पीशीज प्रेजेंट हैं और वो क्लाइमेक्स को शो करता है।
अगर डाइवर्सिटी बढ़ जाए, यानी कि विभिन्नता, एक स्पीशी एक तरीके की ना हो, मल्टीपल तरीके की स्पीशीज एक जगह पाई जाती हो, वेरिएबिलिटी बहुत ज्यादा हो उनमें, और बहुत सारे इकोलॉजिकल नीश हो। याद करो ecological niche, the unique functional role perform by an organism. अपने उस पर्टिकुलर एरिया में अगर हर कम्युनिटी अपने अपने एरिया में बेहतरीन तरीके का रोल परफॉर्म कर रहे हो तो हम क्या बोलेंगे, ऑब्वियस सी बात है वी विल से कि more ecological niche is present, यानी कि ज्यादा तरीके की और बेहतरीन तरीके की स्पीशीज वहां पे प्रेजेंट हैं। Gradual increase in the complexity of food webs. Food web यानी कि कौन किसको खाता है, एक जानवर एक ही को खाता है तो प्रॉब्लम है, बट एक जानवर दो को खाता है, तीन को खाता है, चार को खाता है, तो ये कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ फूड वेब्स को शो करता है। और अगर कॉम्प्लेक्सिटी है फूड वेब के अंदर, एक ही जानवर एक को ना बल्कि मल्टीपल ऑर्गेनिजम्स को खा सकता है, तो उसके सर्वाइवल के चांसेस ज्यादा होते हैं। मेरे कहने का मतलब है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए मैं बोलता हूं प्लांट्स, प्लांट्स से एनर्जी ली ग्रास हॉपर ने, ग्रास हॉपर को खाया फ्रॉग ने, फ्रॉग को खाया मान लीजिए स्नेक ने, स्नेक को खाया वल्चर ने। ये जो है एक चेन है, सिर्फ फूड चेन कहते हैं इसे। एक जानवर एक को खा रहा है, बट आप मुझे एक बात बताओ, मान लीजिए गलती से फ्रॉग जो है वो एक्सटिंक्ट हो जाए, गायब हो जाए, खत्म हो जाए, तो स्नेक के पास क्या कोई खाना नहीं है? नहीं, स्नेक के पास खाना है, रैबिट को भी खा सकता है स्नेक, स्नेक डियर को भी खा सकता है। तो स्नेक के पास मल्टीपल खाने हैं और मल्टीपल चीजों पे फीडिंग करने की जो उसके पास पॉसिबिलिटी है, इसी वजह से वो जिंदा रह सकता है। यानी कि इसे कहते हैं फूड वेब। एक जानवर मल्टीपल ऑर्गेनिजम्स के साथ अपना रिलेशनशिप को मेंटेन करता है। बाकी हम लोग आगे डिटेल में कवर करेंगे। And vegetation is tolerant of environmental conditions, यानी जो वहां के पेड़ पौधे हैं, जनजातियां हैं, वो सारी चीजें जो हैं उस तरीके के एनवायरमेंटल कंडीशंस में अडेप्टेशन पा चुकी हैं। इसी प्रोसेस में इकोलॉजिकल सक्सेशन का क्लाइमेक्स माना जाता है। अब बात करते हैं stages in the succession. Stages क्या है? देखिए, सबसे पहली होती है न्यूडेशन, फिर होती है इन्वेजन, फिर होता है कंपटीशन एंड कोएक्शन, फिर होता है रिएक्शन, और लास्ट होता है स्टेबलाइजेशन यानी क्लाइमेक्स कम्युनिटी। तो अगर आपसे कोई पूछे सबसे पहला प्रोसेस न्यूडेशन, न्यूड्स सुना होगा आपने, न्यूड, न्यूड मतलब कहते हैं ना एकदम नंगा, यानी कि एक बेयर साइट। तो ऐसा बेयर साइट पे जहां पे कोई नहीं रहता है, वहां से जब प्रोसेस स्टार्ट होता है, उस फर्स्ट प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम? न्यूडेशन। यानी कि जैसे फॉर एग्जांपल आप देखिए लैंडस्लाइड हुई और इस लैंडस्लाइड के बाद आप नोटिस करेंगे कि यहाँ पर एक खाली जगह बन गई। इस जगह पर अगर स्पीशीज का प्रोसेस स्टार्ट होता है इकोलॉजिकल सक्सेशन वाला, तो आप बोलो कि यार ये फर्स्ट स्टेज है, यहाँ से न्यूडेशन हुआ है, यहाँ पे आग लगी, फॉरेस्ट फायर हुआ और उसके बाद ये स्टार्ट हुआ, तो हम बोलेंगे न्यूडेशन वाली स्टेज में स्टार्ट हुआ। अगर मैं बात करता हूं, मान लीजिए लावा है वो कूल हुआ, न्यूडेशन फर्स्ट जहां पे कोई नहीं रहता है, अन अगर ऐसा बोला जाए कि अनइनहैबिटेड मतलब कि कोई भी वहां पर रहता नहीं है, तो आप उसको बोलो न्यूडेशन। फिर आता है इन्वेजन। इन्वेजन का प्रोसेस क्या है? देखिए इन्वेजन के प्रोसेस में तीन बहुत बड़े इंपॉर्टेंट प्रोसेस आते हैं। एक होता है माइग्रेशन, एक होता है एक्सेस, एक होता है एग्रीगेशन। फर्स्ट प्रोसेस माइग्रेशन, यानी कि इन्वेजन तीन प्रोसेस में कंप्लीट होता है। सबसे पहले होता है migration. Seeds, spores, propagules of a species reach the bare area due to migration. आप जानते हैं एक खाली जगह है, फिर होता क्या है कि हवा, पानी, अलग-अलग माध्यम से ये सीड्स, you know, प्रोपेग्यूल्स, जहां पे वेजिटेटिव ग्रोथ की पॉसिबिलिटी होती है, स्पोर्स, ये पहुंच जाते हैं उस खाली जगह पे। फिर क्या होता है, एक्सेस होता है। एक्सेस का मतलब क्या होता है? सक्सेस। देखो पहुंचने का मतलब ये नहीं है, जैसे मान लीजिए ये एक एरिया है और ये एक पेड़ का दूर रहने वाला एक दूर पेड़ है, यहां से हवा से उड़ा उड़ा एक बीज गलती से इधर आ गया, तो हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे क्या हुआ है, इन्वेजन का प्रोसेस हुआ है। इन्वेजन का प्रोसेस में सबसे पहले माइग्रेशन हुआ है, सीड जो है माइग्रेट होके आया। कैसे आया? हवा से, पानी से आया। सीड आने का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे पेड़ बनेगा ही बनेगा, हर बीज पेड़ में कन्वर्ट नहीं होता है। उनमें से जो सक्सेसफुली वहां पे रिप्रोड्यूस कर जाते हैं और अपने एरिया में, उस एरिया के अंदर सक्सेसफुली जिंदा रह पाते हैं, तब हम बोलते हैं कि एक्सेस का प्रोसेस डेवलप हो चुका है। यानी सक्सेसफुल एस्टैब्लिशमेंट होना चाहिए in the bare area. The seeds और spores that reach the new area due to migration will germinate, grow and reproduce. Only a few progenies will survive due to harsh environmental conditions prevailing in the area. ये बात आप समझ पा रहे हो कि बहुत ज्यादा हार्श कंडीशंस होती हैं वहां पे और उसमें से कुछ ही होंगे जो जर्मिनेट कर पाएंगे, रिप्रोड्यूस कर पाएंगे और वही सक्सेसफुली वहां पे एस्टैब्लिश हो पाएंगे। But once they are successfully established, उसको बोलते हैं एक्सेस डेवलप हो चुका है। और एक्सेस के बाद होता है एग्रीगेशन, यानी individuals of a species increase their number and they stay close to each other. This process is called aggregate. Aggregate मतलब इकट्ठा होना चालू हो जाते हैं, यानी कि जैसे मान लीजिए एक पेड़ है, फिर वो अपने ही पास दूसरा पेड़ डेवलप करेगा, तीसरा पेड़ डेवलप करेगा, यानी कि एग्रीगेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। आप इसी के बाद देखिए थर्ड प्रोसेस जो है वो है कंपटीशन एंड कोएक्शन का। कंपटीशन एंड कोएक्शन जो है वो क्या बोलते हैं कि जब एग्रीगेशन होता है, यानी कि पास पास कई सारे पेड़ एक साथ इकट्ठा होने लग जाते हैं, तो आप जानते हैं कि फिर इंडिविजुअल्स के बीच में खाने और पानी और स्पेस को लेकर लड़ाइयां होना चालू हो जाती हैं, कंपटीशन डेवलप हो जाता है। और वो कंपटीशन दो तरीके का हो सकता है, या तो इंट्रा स्पेसिफिक या इंटर स्पेसिफिक। इंट्रा मतलब होता है एक ही स्पीशीज के अंदर, जैसे मैं बोलता हूं इंट्रा दिल्ली, इंट्रा दिल्ली का मतलब होता है दिल्ली के अंदर ही अगर मैं घूम रहा हूं, जैसे दिल्ली से राजेंद्र नगर, राजेंद्र नगर से मुखर्जी नगर, इंट्रा दिल्ली में ट्रैवल कर रहा हूं। और मैं बोलता हूं इंटर स्टेट, इंटर स्टेट का मतलब क्या है, एक स्टेट से दूसरी स्टेट जा रहा हूं। जैसे मान लीजिए हो सकता है दिल्ली से राजस्थान जा रहा हूं, तो मैं इंटर स्टेट मूवमेंट कर रहा हूं। तो अगर एक स्पीशीज, आप जानते हैं स्पीशीज क्या है, पहले हम बात कर चुके हैं, एक स्पीशीज दूसरी स्पीशीज के स्पीशी के इंडिविजुअल के साथ you know अगर वो कंपटीशन में है तो बोलो इंटर स्पेसिफिक, और एक ही स्पीशीज में आपस में अलग-अलग इंडिविजुअल जो हैं वो आपस में कंपटीशन में तो इंटर स्पेसिफिक, और इस तरीके की चीजें डेवलप होने लग जाती हैं। और individuals of a species affect each others life in various ways and this is called co action, यानी कि दोनों आपस में एक दूसरे से इस तरीके से, uh, you know connected हो जाते हैं, इंटरडिपेंडेंट हो जाते हैं कि फिर क्या होने लगता है, को एक्शन का प्रोसेस डेवलप होता है, यानी कि दोनों के एक्शन एक दूसरे को, अ, मैनिपुलेट कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं और एक दूसरे पे असर डाल सकते हैं। एंड फाइनली याद रखना, कंपटीशन और कोएक्शन में जीतता वही है जो सबसे ज्यादा फिट होता है, और बाकी एलिमिनेशन वाला प्रोसेस आपको पता है कि वो खत्म हो जाते हैं अगर वो अडेप्ट अच्छे से नहीं कर पाते हैं। सो, जिस स्पीशी का इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड जो हमने पहले भी बात करी थी वो ज्यादा है, वो अच्छे से रिप्रोड्यूस कर सकता है, वो अच्छे से अलग-अलग हार्श एनवायरमेंटल कंडीशंस में जिंदा रह सकता है। फोर्थ स्टेज जो होती है उसे बोलते हैं रिएक्शन एंड कोएक्शन। अभी रिएक्शन एंड कोएक्शन की स्टेज क्या है? It is the modification of the environment, यानी कि इस प्रोसेस के बाद एनवायरमेंट में मॉडिफिकेशन आना चालू होता है। प्रेजेंट जो एनवायरमेंट है वो अनसूटेबल बन जाता है एग्जिस्टिंग एनवायरमेंटल, अ, कंडीशंस के साथ। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एनवायरमेंटल स्टेट एक्स में ए जिंदा रह पा रहा था, बट एनवायरमेंटल स्टेट जैसे ही चेंज हुई, वाई हुई, तो ए जिंदा नहीं रह पाएगा, अब सिर्फ और सिर्फ बी ही यहाँ पे सूटेबल होगा। बट जैसे ही एनवायरमेंटल स्टेट जी हुई या जेड हुई तो सी वाली कम्युनिटी यहाँ पे जिंदा रह पाएगी। सो अगर आप यहाँ से एक बात समझ पा रहे हैं कि अनसूटेबिलिटी बढ़ती चली जाती है और इसी प्रोसेस को हम रिएक्शन बोलते हैं। And last is your stabilization, यानी कि क्लाइमेक्स। ये है फाइनल टर्मिनल कम्युनिटी। यहाँ पे अगर आप देखेंगे स्टेबलाइजेशन का प्रोसेस अचीव हो जाता है। इस स्टेबलाइजेशन में क्या आता है, क्लाइमेक्स कम्युनिटी आती है, जो क्लाइमेक्स के फीचर्स हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। और ये क्लाइमेक्स कम्युनिटी जो है इसको क्लाइमेक्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि इमीडिएटली रिप्लेस नहीं होती। ऐसा नहीं है कि ये अगले 10 साल 20 साल में रिप्लेस हो जाए, तो काफी लंबे समय तक रहती है जब तक इसको कोई डिस्टर्ब नहीं करता, तो फिर डिस्टर्बेंस का प्रोसीजर स्टार्ट होता है। सो याद रखिएगा, डिस्टर्बेंस अगर होती है तो उसके बाद ये प्रोसीजर स्टार्ट होता है। चलिए अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ सक्सेशन की, यानी कि there are different types of succession, अलग-अलग तरीके के सक्सेशन के प्रोसीजर यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। फर्स्ट सक्सेशन का टाइप है, उसको बोलते हैं primary succession. So guys, what is primary succession? When a new patch of land is created or exposed for the first time where no community has existed previously, मतलब जैसे कि मैंने आपको बताया लावा ठंडा पड़ा, ग्लेशियल जो है वो रिट्रीट करा, लैंडस्लाइड हुई और एक रॉक का एरिया एक्सपोज हुआ, किसी भी वजह से ऐसा एरिया जहां पे पहले कभी कोई लाइफ कभी भी नहीं रही है, यानी कभी भी यहाँ पे लाइफ मौजूद नहीं थी, लाइफ नहीं थी यहाँ पे। ये सिर्फ एक क्या था, अगर आपको याद हो तो याद करो, हम लोगों ने बात करी थी बायोसिनोसिस और बायोटोप। तो ये सिर्फ एक ऐसा एरिया था जहां पे अबायोटिक कंपोनेंट ही मौजूद था, बट इस अबायोटिक कंपोनेंट में कुछ ऐसा हुआ कि यहाँ पे सक्सेशन का प्रोसेस पहली बार स्टार्ट हुआ। सबसे पहली बार यहाँ पे जो आते हैं जिनको हम पाइनियर कहते हैं, तो यानी कि पहली बार यहाँ पे पाइनियर आए हैं, इससे पहले कभी भी यहाँ पे पाइनियर नहीं आया, इससे पहले कभी भी यहाँ पे क्लाइमेक्स की कम्युनिटी नहीं आई, यहाँ पे कभी भी कोई भी सक्सेशन का प्रोसेस स्टार्ट नहीं हुआ। फर्स्ट टाइम सक्सेशन का प्रोसेस अगर किसी एरिया में हो तो बोलो प्राइमरी सक्सेशन। प्राइमरी मतलब फर्स्ट टाइम है। जैसे ये बेयर रॉक है, बेयर रॉक में आप देखिए सबसे पहली बार लाइचेंस आए हैं, यानी कि ये हो गए पाइनियर कम्युनिटी। अंत आप जानते हो अंत क्या है, यहाँ पे एक पूरा का पूरा वेल डेवलप्ड फॉरेस्ट हो गया है। इस वेल डेवलप्ड फॉरेस्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, क्लाइमेक्स कम्युनिटी। और इसके बीच के ये सारी ट्रांजिशनल स्टेजेस हैं। ट्रांजिशनल मतलब कि आप जानते हैं कि वहां तक पहुंचने का एक जरिया है, इसे हम क्या बोलते हैं, सीरियल कम्युनिटीज या सीरीज। और मैं यहाँ पे आपको ये बताना चाह रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, कि प्राइमरी सक्सेशन जो है वो हंड्रेड्स ऑफ इयर्स लेता है, बहुत समय लेता है, क्योंकि यहाँ पे आज तक कभी लाइफ मौजूद नहीं, फर्स्ट टाइम सक्सेशन हुआ है, पहली बार सक्सेशन हुआ है। और अगर यहीं पे आप दूसरे सक्सेशन की बात करो, यानी सेकेंडरी सक्सेशन क्या होता है, सेकेंडरी सक्सेशन क्या है, तो उसको समझने के लिए बहुत ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। ये है बैरन एरिया, ये लावा कूल हुआ, इस लावा कूल होने पे सबसे पहली बार यहाँ पे पाइनियर्स आए लाइक लाइकेंस। फिर इसके बाद सीरीज हुई, सीरीज बहुत सारी सीरीज आप जानते हैं, ट्रांजिशनल्स, अलग अलग सीरियल कम्युनिटीज आई, और फाइनली यहाँ पे क्लाइमेक्स अचीव हो गया। आप जानते हैं क्लाइमेक्स अचीव होता है, ये एंड होता है सक्सेशन का, और ये काफी ज्यादा स्टेबलाइज होता है। स्टेबलाइज कब तक रहता है, जब तक इसमें कोई डिस्टर्बेंस ना आए, और रिलेटिवली एकदम से यहाँ चेंज नहीं आता, डिस्टर्बेंस जब तक ना हो। अब डिस्टर्बेंस का मतलब क्या है, मान लीजिए क्लाइमेक्स अचीव हो चुका है, वेल डेवलप्ड फॉरेस्ट बन चुका है, और इस वेल डेवलप्ड फॉरेस्ट में अब फॉरेस्ट फायर लग गई, आग लग गई, मतलब क्लाइमेक्स अचीव हो गया, उसके बाद आग लगी, बाढ़ आ गई, कोई भी नेचुरल डिजास्टर आ गया, कोई भी मैन मेड डिजास्टर आ गया, किसी भी वजह से, चाहे वो ह्यूमन कॉज्ड हो, चाहे वो जैसे आप जंगल में गए, अपने you know क्या कहते हैं, वहां पे आग वाग लगाई और आप बुझाना भूल गए और उसकी वजह से आग लग गई, कोई भी वजह से क्लाइमेक्स कम्युनिटी का डिस्टर्बेंस आ जाए, किसी भी वजह से, याद रखिएगा, तब दोबारा से अगर वहां पे सक्सेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो तो बोलो सेकेंडरी। मेरे कहने का मतलब है क्लाइमेक्स अचीव हो चुका था पहले, यहाँ पे अपनी मैच्योर स्टेबलाइज्ड कम्युनिटी यहाँ पे एग्जिस्टिंग एरिया में मौजूद थी। हुआ ये कि यहाँ पे बाढ़ आई, एवलांच आया, ग्लेशियर्स, कुछ भी एनीथिंग, कोई भी ऐसा नेचुरल डिजास्टर आया जिसकी वजह से मैन मेड डिजास्टर्स, किसी की भी वजह से न्यूक्लियर वेपन छोड़ दिया, वहां पे सारी लाइफ खत्म हो गई, किसी भी वजह से कुछ ऐसा हुआ कि ये वाली जो साइट है अब यहाँ पे डिस्टर्बेंस आ गई।
और वो एरिया जो है बिल्कुल खत्म हो गया, यानी कि इस तरीके की कंडीशंस आ गई कि वहां पे अब लाइफ सर्वाइविंग मोड में नहीं है। उसके कुछ साल बाद वहां पे फिर से एक पौधा उगेगा, वहां पे फिर से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आएंगे, वहां से फिर से डेवलपमेंट होगी। उस प्रोसेस को सेकेंडरी बोलो। क्यों? क्योंकि वहां पे एक बार सक्सेशन का प्रोसेस ऑलरेडी हो चुका है। प्राइमरी में सक्सेशन कभी हुआ ही नहीं था, फर्स्ट टाइम सक्सेशन हो रहा था। सेकेंडरी में एक क्लाइमेक्स डिस्टर्ब होने के बाद दोबारा से वहां पे पायनियर आए, फिर वहां पे you know transitional areas हो, ट्रांजिशन सीरीज हो, फिर लास्ट में जाके वहां पे सक्सेशन का प्रोसेस कंप्लीट होके क्लाइमेक्स आए, तो बोलो सेकेंडरी सक्सेशन स्टार्ट हुआ है पार्शियल या कंप्लीट डिस्ट्रक्शन होने के बाद। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सो देखिए यहां पे क्लाइमेक्स आ चुका था, फिर फॉरेस्ट फायर लगी, फिर आग लगने की वजह से यहाँ पे you know तबाही हुई, सर्वाइविंग स्पीशीज खत्म हुई। एंड फिर आप नोटिस करोगे सबसे पहली बार उस एरिया में जहां पे पार्शियल या कंप्लीट डिस्ट्रक्शन हो चुका है, फर्स्ट टाइम कोई स्पीशी आती है तो आप जानते हो उसे पायनियर कहते हैं। फिर वहां पे दोबारा से पायनियर आई, फिर वहां पे दोबारा से इंटरमीडिएट यानी ट्रांजिशनल सीरीज आई, फिर लास्ट में क्लाइमेक्स अचीव हो पाया। इसको बोलो सेकेंडरी सक्सेशन। याद रखिएगा सेकेंडरी सक्सेशन जो होता है ये रिस्टार्ट कर देता है साइकिल ऑफ सक्सेशन की, दोबारा से कर देता है। क्यों? क्योंकि याद रखिएगा soil and nutrients are present and seed roots of plant में ऑल्सो बी प्रेजेंट। मेरे कहने का मतलब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बोल रहा हूं मैं आपको। अगर आप नोटिस कर पाए हो तो एक चीज देखना कि जो प्राइमरी सक्सेशन है वहां पे हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स लगते हैं, सालों साल लगते हैं, बहुत लंबा प्रोसीजर है। जबकि सेकेंडरी सक्सेशन जो है वो जनरली थोड़ा सा आप देखेंगे टाइम कम लगता है, यानी कि it is relatively quite faster. अब ये क्यों इतना ज्यादा जल्दी हो जाता है? क्योंकि देखो एक बार जब क्लाइमेक्स अचीव हो चुका है, फिर वहां पे जंगल में आग लगी या बाढ़ आई या कुछ भी हुआ जिसकी वजह से वहां पे स्पीशीज का जो है एरिया मैच्योरिटी खत्म हो गई, स्टेबलाइजेशन खत्म हो गया, डिस्टर्बेंस आ गया। बट एक चीज तो पक्की है कि इतने हजारों साल बाद जब वहां पे क्लाइमैक्स आया था प्राइमरी खत्म होने के बाद, तो सॉइल डेवलप्ड है, न्यूट्रिएंट सॉइल के अंदर पहले से मौजूद हैं, कुछ ना कुछ जानवर थोड़े बहुत तो जिंदा रह गए होंगे। तो वहां पे जो इस तरीके का इकोलॉजिकल सक्सेशन होगा सेकेंडरी में वो बहुत जल्दी होगा प्राइमरी के मुकाबले। अगर मैं और आपको क्लियर वर्ड्स में बोलूं, एक लावा कूल हुआ और इसको एक जंगल बनने में, वेल डेवलप्ड फॉरेस्ट बनने में हजारों साल लग जाएंगे, यानी हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स लग जाएंगे, बहुत हजारों साल लगेंगे जब तक वो जंगल बन पाएगा। और यहीं पे अगर आप नोटिस करो, एक एरिया है जहां पे आग लग गई, जंगल था पहले से, यहाँ पे वेल डेवलप्ड जंगल था, आग लग गई, फायर लग गई, और खत्म हो गया सब, और आप 200 साल रुक जाओ, 200 साल बाद यहाँ पे फिर से जंगल देखोगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी एक बार सक्सेशन हो रखा था, सॉइल डेवलप हो रखी थी, स्पीशीज को पहले से नॉलेज थी, अडेप्टेशन था, तो जल्दी हो जाता है वो प्रोसीजर। इसलिए हम लोग बोलते हैं secondary succession is usually faster than the primary succession. जल्दी से एक बार कंपैरिजन देख लीजिए। Primary succession takes place where no community has existed previously. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आज से पहले वहां पे कभी भी सक्सेशन नहीं हुआ तो प्राइमरी सक्सेशन हो गया, क्लाइमेक्स अचीव हो गया। मान लीजिए क्लाइमेक्स अचीव नहीं भी हुआ, मान के चलते हैं क्लाइमेक्स अचीव नहीं भी हुआ, इंटरमीडिएट में ही था, बट सक्सेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका था वहां पे और फिर डिस्टर्बेंस आ गई, तब भी आप उसको सेकेंडरी बोलो। सेकेंडरी का मतलब है सक्सेशन चल रहा था, बीच में या तो बीच में ही खराब हो गया या क्लाइमेक्स होने के बाद खराब हुआ, बट किसी भी वजह से वहां पे स्पीशीज का डिस्टर्बेंस तब हुआ जब एक सक्सेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका था, तो बोलो सेकेंडरी सक्सेशन, क्योंकि ये एक सक्सेशन के प्रोसेस के बाद आता है और कोई ऐसा फैक्टर मैन मेड भी हो सकता है, बायोलॉजिकल भी हो सकता है, कोई भी ऐसा फैक्टर हो सकता है जो इस प्रोसीजर को दोबारा से इनिशिएट कर सकता है। प्राइमरी सक्सेशन से तेज होता है सेकेंडरी, याद रखिएगा। वाई सेकेंडरी इज फास्टर? क्योंकि वेल डेवलप्ड सॉइल, न्यूट्रिएंट्स पहले से मौजूद होते हैं। चलिए बात करते हैं और तरीके की सक्सेशन की टाइप्स की। एक होता है ऑटोट्रॉफिक सक्सेशन। ऑटोट्रॉफिक सक्सेशन क्या होता है, ध्यान से देखिएगा। ऑटो, जैसे कि हम लोगों ने पहले भी पढ़ा था, ऑटोट्रॉफ्स जो अपना खाना खुद बना लेते हैं। अगर सक्सेशन के प्रोसेस में इनिशियली स्टार्टिंग में जब सक्सेशन हो रहा है, प्लांट्स ज्यादा हैं किससे, हेट्रोट्रॉप से। हेट्रोट्रॉप्स आप जानते हो, मैं पहले आपको पढ़ा चुका हूं, वो सभी एनिमल्स जो अपनी एनर्जी को किससे लेते हैं, ऑटोट्रॉप से लेते हैं, यानी कि ऑल दी कंज्यूमर्स। अगर प्रोड्यूसर्स की मात्रा ज्यादा है कंज्यूमर से तो बोलो ऑटोट्रॉफिक सक्सेशन, यानी कि सक्सेशन के प्रोसेस में प्लांट्स बहुत सारे थे इनिशियली, ग्रासेस बहुत सारी थी। अगर सक्सेशन का प्रोसेस स्टार्ट होते वक्त प्लांट्स प्रोड्यूसर्स ज्यादा हैं, ऑटोट्रॉप्स ज्यादा हैं, तो बोलिएगा क्या, क्या कौन सा है, ऑटोट्रॉफिक सक्सेशन हुआ है। हेट्रोट्रॉफिक मतलब जहां पे कंज्यूमर्स ज्यादा थे और प्लांट्स की मात्रा कम थी, तो उसको बोलते हैं हम हेट्रोट्रॉफिक। और आप बोल सकते हो, कई लोगों के दिमाग में आएगा ऐसा कैसे हो सकता है प्लांट्स कम हो एनिमल्स ज्यादा हो। मेरे भाई यहाँ पे हम लोग किस चीज की बात कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर एरिया की। मान लीजिए कोई एरिया है, उस एरिया के अंदर फॉरेस्ट में आग लगी, और जब आग लगी तो पेड़ों में आग लगी, पेड़ जल गए, बट जानवर जो थे वो माइग्रेट करके कहीं बच गए। तो उस वाले एरिया में दोबारा सक्सेशन का प्रोसेस स्टार्ट होगा। सक्सेशन तो हो ही रहा है ना उधर, और उस जगह जब सक्सेशन होगा तो एनिमल्स की मात्रा ज्यादा होगी और प्लांट्स की मात्रा कम होगी, इसलिए हम उसको क्या बोलेंगे, हेट्रोट्रॉफिक सक्सेशन। चलिए एक और तरीके का सक्सेशन समझिए, ऑटोजेनिक। एक और वर्ड है ऑटोजेनिक सक्सेशन, आपसे पूछा जा सकता है।
अगर सक्सेशन वहीं के जीव जंतु जो उस एरिया में रह रहे हैं उनके द्वारा इनिशिएट करा जा रहा है, brought about by the organisms within the community is called autogenic. Autogenic का मतलब क्या है? मान लीजिए ये जो एरिया है यहाँ पे प्लांट्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, एनिमल्स हैं, और सक्सेशन का प्रोसेस यहीं के एनिमल्स, प्लांट्स और जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके द्वारा इनिशिएट करा जा रहा है, तो आप बोलिए क्या कि ये एक ऑटोजेनिक प्रोसीजर है। आप बोले अब इसका एग्जांपल दो सर, मैं आपको समझाता हूं। देखो आ, मान के चलिए जैसे अभी हम लोगों ने बात करी, यहाँ पे एक पक्षी है, इस पक्षी ने एक फ्रूट खाया और फ्रूट खाने के बाद वो जो बीज है वो ले जाकर के इधर छोड़ दिया दूसरी जगह, और यहाँ पे एक पेड़ उग गया। सक्सेशन का प्रोसीजर यहाँ पे स्टार्ट हो गया। इधर की ही कम्युनिटी ने दूसरी जगह पर नई तरीके की स्पीशी का डेवलपमेंट में हेल्प करी। हवा की वजह से नहीं हुआ यहाँ पे, यहाँ पे बायोटिक कम्युनिटी की वजह से हुआ। ऑटोजेनिक का मतलब क्या है? बायोटिक कम्युनिटी की वजह से इनिशिएट हुआ हुआ प्रोसीजर, वहीं के लिविंग ऑर्गेनिजम्स की वजह से हो रहा इनिशिएटेड प्रोसीजर, उसको बोलोगे ऑटोजेनिक सक्सेशन। जैसे abandoned agricultural field to a mature forest और by a pond by rhizomes and organic detritus. तो ये डेट्रिटस जो है, राइजोम्स जो है, इनकी वजह से इनिशिएट हुआ हुआ प्रोसीजर जो है उसको हम क्या बोलते हैं? हम उसको बोलते हैं ऑटोजेनिक प्रोसीजर। याद रखिएगा। एलोजेनिक क्या है? यहाँ पे एक और वर्ड है allogenic. Allogenic succession is when the forces of change are primarily from outside the community, यानी कि इस कम्युनिटी जहां पे ये हो रहा है सक्सेशन का प्रोसेस, इसके बाहर से कोई चीज आई है उसको बोलो एलोजेनिक सक्सेशन। और जनरली ये जो होता है वो अबायोटिक फैक्टर्स के द्वारा ही होता है इनिशिएटेड। तो याद रखिएगा, जैसे कि for example climatic change, seasonal variations, daily temperature variations, climatic conditions, पानी की वजह से कोई भी ऐसा एक्सटर्नल फैक्टर या बायोटिक फैक्टर चेंज होने की वजह से अगर वहां पे सक्सेशन का प्रोसीजर इनिशिएट होता है तो बोलिएंगे कि वो एक तरीके का एलोजेनिक सक्सेशन है। जैसे कि अगर मैं आपको बोलूं कि अभी हम लोगों ने बात करी थी कि पूरा का पूरा क्लाइमेक्स अचीव हो गया, प्राइमरी सक्सेशन का अंत आ गया और फिर वहां पे फॉरेस्ट फायर लगी और उसकी वजह से फिर से एक सेकेंडरी सक्सेशन का प्रोसीजर स्टार्ट हुआ। तो ये फॉरेस्ट फायर जिसकी वजह से सेकेंडरी सक्सेशन का प्रोसीजर एस्टैब्लिश हुआ, ये फॉरेस्ट फायर को हम क्या बोलोगे? एलोजेनिक। एलोजेनिक क्यों? क्योंकि ये एक अबायोटिक और एक्सटर्नल फोर्स वाला फैक्टर मौजूद है। जैसे पॉन्ड सक्सेशन में आप देखिए, filling in by sand, silt, clay from outside area is an allogenic. Light intensity, temperature, climatic factors, abiotic factors, edaphic factors, ये सब कहीं ना कहीं एलोजेनिक फैक्टर्स ही हैं।
आइए बात करते हैं टाइप्स ऑफ सक्सेशन में प्लांट्स की। प्लांट्स का सक्सेशन कहां पे होता है वो डिपेंड करता है कि वो कौन से एरिया में हो रहा है, क्या वो वेट एरिया में हो रहा है या वो ड्राई एरिया में हो रहा है। यानी कि यहाँ पे बात करी जा रही है सक्सेशन इन प्लांट्स। प्लांट्स के अंदर जब सक्सेशन होता है तो वो एक ऐसे एरिया में होता है, या तो वो वेट हो या फिर वो बिल्कुल पानी वाला है तो वेट है, बिल्कुल ही सूखा है तो ड्राई एरिया है। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलता हूं बिल्कुल सूखा एरिया है, यानी कि ड्राई एरिया से सक्सेशन का प्रोसीजर स्टार्ट हो रहा है। जैसे कि मान लीजिए हम बात करते हैं डेजर्ट वाले एरिया से सक्सेशन का प्रोसीजर स्टार्ट हो रहा है, ड्राई एरिया सूखा पड़ा है, तो उस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं जिरार्क सक्सेशन। जिरार्क का मतलब होता है ड्राई कंडीशंस में होने वाला प्लांट्स में सक्सेशन का प्रोसीजर। तो जिरार्क सक्सेशन ड्राई एरियाज में होता है, याद रखिएगा ये बात। और हाइड्रार्क का मतलब होता है जहां पे पानी होता है, एक्वेटिक एरियाज में, यानी कि एक तालाब के अंदर से सक्सेशन का प्रोसीजर स्टार्ट हो प्लांट्स का, तो बोलो क्या हाइड्रार्क सक्सेशन, वेट एरिया में होने वाला सक्सेशन। अच्छा, चाहे वो हाइड्रार्क से हो चाहे वो जिरार्क से हो, कहीं से भी हो, यानी कि चाहे वो ड्राई एरिया से हो चाहे वो वेट एरिया से हो, एक चीज याद रखिएगा, अंत में सक्सेशन के अंत में मेजिक कंडीशंस क्रिएट हो जाती है। मेजिक मतलब nor too dry nor too wet, यानी कि ना तो बहुत ज्यादा ड्राई कंडीशंस रहती हैं ना ही बहुत ज्यादा वेट कंडीशंस रहती हैं, हमेशा मॉडरेट कंडीशंस बन जाती हैं सक्सेशन के अंत में। अब यहां से हम क्या समझना चाह रहे हैं, दोबारा से समझते हैं। मान के चलो एक ऐसा एरिया है जहां पे बिल्कुल सूखा पड़ा है, वहां पे प्लांट्स किस तरीके से सक्सीड करेंगी, तो इनिशियली वहां पे क्या होगा, वहां पे ड्राई एरियाज होंगे। ड्राई एरियाज मतलब वहां पे जेरिक कंडीशंस होंगी। जेरिक का मतलब जैसे जिरार्क, लो मॉइस्चर वाली कंडीशंस होंगी। धीरे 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 सक्सेशन होगा, पाइनियर्स आएंगे, ट्रांजिशनल होगा, क्लाइमेक्स आएगा। क्लाइमेक्स पहुंचते पहुंचते आप नोटिस करोगे वो ड्राई एरिया वाली जो एरियाज थे वहां पे मेसिक कंडीशंस बन गई हैं, यानी कि not too dry not too wet वाली कंडीशंस वहां पे जन्म ले चुकी हैं। और यहीं पे अगर आप हाइड्रार्क सक्सेशन की बात करोगे, हाइड्रार्क यानी कि पानी में होने वाला जो सक्सेशन है, तो उसमें भी आप नोटिस करोगे कि वेटर एरियाज में स्टार्ट होगा, यानी कि हाइड्रिक कंडीशंस में स्टार्ट होगा, तालाब में स्टार्ट होगा, बट एक ऐसी कंडीशंस बन जाएंगी क्लाइमेक्स पहुंचते पहुंचते जहां पे मेसिक तरीके की आपको एनवायरनमेंट देखने को मिलेगा, not too dry not too wet. ऐसा दलदली वाला एरिया जो होता है, ना तो बिल्कुल पानी होता है ना ही बिल्कुल लैंड होता है, एक तरीके का इस तरीके का you know transitional area develop हो जाता है। चलिए सक्सेशन इन वाटर देखते हैं। पानी के अंदर सक्सेशन किस तरीके से बढ़ता है यह आपको समझना बहुत जरूरी है। पानी के अंदर आप जानते हैं पाइनियर्स होते हैं, हर जगह पाइनियर्स होते हैं, इंटरमीडिएट होती हैं और फिर क्लाइमेक्स होता है। पानी के अंदर के जो ऑटोट्रॉप्स होते हैं या पानी के अंदर के जो सबसे पहले पाइनियर्स हैं उनको हम लोग फाइटोप्लैंक्टन कहते हैं, जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। सो याद रखिएगा ये स्मॉल फाइटोप्लैंक्टन्स इधर पाइनियर हैं। फिर इंटरमीडिएट कौन है यहाँ पे? इंटरमीडिएट होते हैं फ्री फ्लोटिंग एंजियोस्पर्म्स, अभी मैं आपको डायग्राम में भी दिखाऊंगा। फिर रूटेड हाइड्रोफाइट्स, एक्वेटिक प्लांट्स बन जाते हैं, थोड़ी थोड़ी रूट्स आ जाती हैं उनकी। फिर सेजेस में कन्वर्ट हो जाते हैं, ग्रासेस बन जाती हैं, ट्रीज बन जाते हैं और क्लाइमेक्स फाइनली एक फॉरेस्ट के रूप में डेवलप हो जाता है जो मेसिक कंडीशंस में जन्म लेता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखिए वाटर के अंदर सबसे पहले यहाँ पे फाइटोप्लैंक्टन्स देखेंगे, आप देखेंगे फाइटोप्लैंक्टन्स यानी कि वो जो अपना खाना खुद बना सकते हैं, प्लैंक्टन यानी कि जो ऊपर सरफेस पे तैरते हुए मिलते हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स यहाँ पे मिलेंगे। फिर फाइटोप्लैंक्टन्स के बाद आप नोटिस करेंगे कि सबमर्ज्ड प्लांट स्टेज आ जाती है, यानी कि क्योंकि यहाँ पे एरियाज में जो है सनलाइट एंटर कर पाती है, वहीं पे फिर धीरे धीरे रूट्स डेवलप होने लग जाती हैं। फिर free floating plant stage develop हो जाती है, ऊपर ऊपर भी पौधे डेवलप होने लग जाते हैं। फिर आप देखिए रीड स्वैम्प स्टेज, यानी कि इस तरीके की रीड्स जो हैं वो डेवलप हो जाती हैं। आप गांव वाँव में देखोगे बहुत तरीके के आपको ऐसी रीड्स वहां पे देखने को मिल जाएंगी। फिर मीडोज डेवलप हो जाते हैं, यानी कि बड़े पेड़ जो बाहर निकलने लग जाते हैं और अंत में यहाँ पे भी फॉरेस्ट बन जाता है। अब सवाल मेरा ये है, क्लाइमेक्स क्या है? What is a climax community? याद रखिएगा अंत में क्लाइमेक्स हमेशा एक फॉरेस्ट के रूप में ही देखने को मिलता है। इकोलॉजी के टर्म्स में अगर मैं बात करूं, यानी चाहे वो ड्राई कंडीशन से जन्म ले, सक्सेशन का प्रोसीजर कहीं पे भी कोई भी आ रही एरिया हो जहां पे पानी की कमी हो, चाहे वो बहुत वेट कंडीशन से जन्म ले जैसे कि अभी हमने देखा वाटर में हो, अंत हमेशा मेजिक होगा। मेजिक मतलब ऐसी जो थोड़ी सी मिट्टी में नमी होगी, बहुत ज्यादा गीला भी नहीं होगा, बहुत ज्यादा सूखा भी नहीं होगा, मेजिक कंडीशंस होंगी, मॉडरेट कंडीशंस होंगी, जो जनरली आप हमेशा फॉरेस्ट के अंदर देखने को मिलती है। और फॉरेस्ट जो है वो एक बेहतरीन क्लाइमेक्स कम्युनिटी का एग्जाम्पल है। बट सवाल यह है कि हर जगह फिर फॉरेस्ट क्यों नहीं है? आपका आंसर ये होना, क्वेश्चन होना चाहिए कि सर एक बात बताओ, फिर हर जगह फॉरेस्ट क्यों नहीं है? आज भी हम कई जगहों पे पानी देखते हैं तो आप बोल रहे हो पानी के अंदर भी सक्सेशन हुआ होगा ना, सक्सेशन तो होता ही है हर जगह, बट फिर आज ऐसा क्यों है कि वहां पर आप नोटिस करते हो आज भी पानी है, तालाब आज भी मौजूद है, वहां पे क्यों नहीं जंगल बन गया? और जहां जंगल है इसका मतलब वहां पे कभी ना कभी खाली एरियाज होंगे। हाँ बिल्कुल होंगे। अब आंसर मैं आपको देता हूं कि आज भी ऐसे एरियाज आप देखोगे, ऐसी स्पीशीज देखोगे जो इंटरमीडिएट में है या पाइनियर स्टेज में है, वो इसलिए है क्योंकि फॉरेस्ट बनने के लिए उस एरिया में डिस्टर्बेंस नहीं होनी चाहिए। एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस अगर हुई तो वो क्लाइमेक्स तक पहुंच ही नहीं पाता। होता यह है कि मान लीजिए प्राइमरी है या सेकेंडरी है, कोई भी सक्सेशन है, स्टार्ट हुआ, पाइनियर्स आए, फिर ट्रांजिशनल्स आए और फिर फाइनली आप जानते हैं लास्ट में क्लाइमेक्स आए। क्लाइमेक्स से पहुंचने से पहले ही अगर इसमें डिस्टर्बेंस आती चली जाए बाय एक्सटर्नल फैक्टर्स, तो ये क्लाइमेक्स तक कभी पहुंच ही नहीं पाता। यानी कि मान लीजिए इरोजन है, डिपोजिशनल है, वेव्स हैं, बारिश है। अब मान लीजिए एक पानी का एरिया है, एक लैंड का एरिया है और गड्ढा है, वहां पे डिप्रेशन है, थोड़ा बहुत पानी भर गया, तालाब बन गया, वहां पे ये प्रोसीजर स्टार्ट हुआ। बट ये प्रोसीजर यहां तक तब बन पाएगा फॉरेस्ट जब यहाँ पे एक्स्ट्रा पानी ऐड ना हो। हम ये अजम्पशन लेके चल रहे हैं, अगर एक्स्ट्रा पानी ऐड हो जाए, कोई डिस्टर्बेंस आ जाए, कोई भी वजह से यहाँ पे ग्राउंड वाटर रिसने लग जाए, तो फिर तो ये तालाब का तालाब ही हमेशा रहेगा। बट हाँ, अगर ये क्लोज्ड एरिया है, इसमें कोई एक्सटर्नल डिस्टर्बेंसेस नहीं है, तो 110% climax will always be a forest, ये ध्यान रखिएगा। चलिए अब मैं बात करता हूं, एक क्वेश्चन पूछता हूं आपसे, why succession occurs faster in area existing in the middle of the large continent. Large continent बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए आप इस सारे कॉन्टिनेंट्स को देखिए, मैं इसकी बात करता हूं, ये देखिए आप एक कॉन्टिनेंट, लार्ज कॉन्टिनेंट के बीच में कहते हैं इकोलॉजिस्ट कि सक्सेशन का प्रोसीजर हमेशा तेज होता है इन कंपैरिजन टू इसके साइड वाले एरिया में, यानी बाउंड्रीज पे। अगर आप बाउंड्रीज में देखोगे तो नहीं मिलेगा, बट बीच में देखोगे सक्सेशन तेज मिलेगा। इसका रीजन क्या है? Because seeds of the plants and resources belonging to different sere, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट इकोलॉजिकल कम्युनिटी के स्टेजेस के जो प्लांट्स हैं, उनके सीड्स हैं, उनके रिसोर्सेज हैं, वो मिडल ऑफ द कॉन्टिनेंट में हमेशा जल्दी पहुंचते हैं in comparison to your sides. और वो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि एक चीज याद रखिएगा, जब हम मिडल ऑफ द कॉन्टिनेंट की बात करते हैं तो मान लीजिए हवा है, हवा यहां से भी आ रही है, हवा यहां से भी आ रही है, हवा यहां से भी आ रही है, चारों दिशाओं से हवा आती है, तो बीच में हमेशा रिसोर्स की अवेलेबिलिटी ज्यादा रहती है इन कंपैरिजन टू योर छोटे जो साइड में लगने वाली कोस्ट लाइंस होती हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए दोस्तों बात करते हैं what is homeostasis. Homeostasis is the function of ecosystem जो एक पूरे के पूरे इकोसिस्टम में क्या बना के रखता है, balance, a state of equilibrium. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है, यानी कि ये एक ऐसी टेंडेंसी है बायोलॉजिकल सिस्टम की जो चेंजेस को रेजिस्ट करती हैं। एनवायरनमेंट के अंदर डिफरेंट डिफरेंट चेंजेस आते हैं, उस डिफरेंट डिफरेंट चेंजेस को एक्सेप्ट नहीं बल्कि रेजिस्ट करने का नाम जो है वो है होम्योस्टेसिस। किस तरीके से बैलेंस क्रिएट करा जाता है एनवायरनमेंट के अंदर एक स्पीशीज के द्वारा अपने इंटरनल चीजों को चेंज करके। Ecosystems can maintain their state of equilibrium. Ecosystem जो है वो खुद में सेल्फ रेगुलेटिंग है, अगर हम उसे छेड़छाड़ ना करें तो वो अपने आप ही इतना इंटेलिजेंस रखता है कि किस ऑर्गेनिज्म को कितना जीना चाहिए, किस ऑर्गेनिज्म को कब मर जाना चाहिए, कितनी पॉपुलेशन साइज होना चाहिए। जरूरत से ज्यादा पॉपुलेशन साइज होती है तो अपने आप डाई ऑफ कंडीशंस आने लग जाती हैं। सो ये इकोसिस्टम का एक बैलेंस है, हमेशा आपको देखने को मिलेगा। और यही कैपेसिटी ऑफ सेल्फ रेगुलेशन को हम लोग होम्योस्टेसिस कहते हैं। जैसे एक एग्जांपल में समझो, पॉन्ड इकोसिस्टम की बात कर रहे हैं। पॉन्ड इकोसिस्टम में आप जानते हो सबसे छोटे कौन होते हैं, you know phytoplanktons. और फाइटोप्लैंक्टन्स को कौन फीड करते हैं, यानी फाइटोप्लैंक्टन्स पे फीड करते हैं आपके जू प्लैंक्टन्स, दोनों ही प्लैंक्टन्स हैं, बट जू प्लैंक्टन्स हम लोगों ने पढ़ा था ये हेटेरोट्रॉप्स हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स क्या हैं आप जानते हैं ऑटोट्रॉप्स हैं। तो बात यहां पे क्या बोली जा रही है, if the population of zooplankton increases, देखो कायदे से हमेशा एक छोटा सा नियम है कि जो जिस पे फीड कर रहा है, जो जिस पर फीड कर रहा है, यानी जू प्लैंक्टन किस पर फीड कर रहा है, फाइटो पे, तो जो जिस पर फीड कर रहा है उसकी पॉपुलेशन हमेशा उससे कम होनी चाहिए जिस पर फीड करा जा रहा है। मेरे कहने का मतलब है फाइटोप्लैंक्टन की पॉपुलेशन ज्यादा होनी चाहिए अगर बैलेंस रखना है, और जू प्लैंक्टन की पॉपुलेशन कम होनी चाहिए। चलो दूसरे टर्म्स में समझाऊं, शेर जो है या लायन जो है ये किस पे फीड कर रहा है, मान लो डियर पे, डियर की पॉपुलेशन है 100, लायन है 10, मैनेजेबल। बट अगर मैं बोल लूं लायन की पॉपुलेशन है 1 लाख, डियर है 100, मैनेजेबल नहीं है। यानी जो जिसको खाता है उसकी पॉपुलेशन हमेशा ज्यादा होनी चाहिए, तभी इकोसिस्टम के अंदर बैलेंस क्रिएट हो पाएगा। सो फाइटोप्लैंक्टन्स पर फीड करते हैं जू प्लैंक्टन्स, और जू प्लैंक्टन्स की अगर अधिक मात्रा हो जाए, जरूरत से ज्यादा जू प्लैंक्टन्स होने लग जाएं, तो डिसबैलेंस क्रिएट हो गया कि नहीं हो गया इकोसिस्टम में। अब देखो सेल्फ रेगुलेट करता है इकोसिस्टम खुद को, इसे कहते हैं होम्योस्टेसिस। यहीं से आप कंसेप्ट समझ जाओगे होम्योस्टेसिस का क्या है। तो होगा क्या, जू प्लैंक्टन जरूरत से ज्यादा हो गई, मान लीजिए फाइटोप्लैंक्टन है 5 और जू प्लैंक्टन जो है ये हो गए बहुत सारे। अब क्या होगा, इतने सारे जू प्लैंक्टन्स फाइटोप्लैंक्टन्स के ऊपर फीड तो कर नहीं पाएंगे, तो इनमें आपस में क्या होगा, कंपटीशन फॉर दी रिसोर्स, कुछ आपस में लड़ेंगे, कुछ आपस में मरेंगे, कुछ जिंदा रह पाएंगे, कुछ नहीं रह पाएंगे, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। और कुछ नहीं होगा बल्कि क्या होगा, बहुत सारे जू प्लैंक्टन मर जाएंगे, स्टार्विंग, यानी कि हो सकता है खाना ही ना मिले, उस भूख में वो मर जाएंगे। जब ये मर जाएंगे तो फाइटोप्लैंक्टन्स के ऊपर फीड करने वाले जू प्लैंक्टन्स कम हो जाएंगे, फाइटोप्लैंक्टन्स आपस में एक दूसरे के साथ रिप्रोड्यूस करके अपनी पॉपुलेशंस को बढ़ा लेंगे और इकोसिस्टम बैलेंस मेंटेन कर लेगा। यही तो हमें चाहिए था कि फाइटोप्लैंक्टन्स जो हैं उनकी पॉपुलेशन ज्यादा हो, जू प्लैंक्टन की कम हो, इसे कहते हैं होम्योस्टेसिस। अच्छा, होम्योस्टेसिस दो तरीके से काम करता है, एक तो है नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म, एक है पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म। वैसे जनरली जितनी भी आप होम्योस्टेसिस के बारे में पढ़ेंगे वो 99% जो है नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म पे ही काम करता है, बट पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म भी कई बार काम करता है। चलिए, नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म क्या है, काउंटर एक्टिंग रिस्पॉन्स को ही हम होम्योस्टेसिस या फिर नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म कहते हैं। जनरली होम्योस्टेसिस के साथ नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म यूज किया जाता है। चलो मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूं। मुझे एक बात बताओ, जैसे आपको फीवर होता है जब आप बुखार में होते हो, यानी कि फीवर का मतलब क्या है, आपकी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो थोड़ा सा बढ़ गया है, तो योर बॉडी टेम्परेचर इंक्रीजेस। जैसे ही आपकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है क्या होता है, आप खुद बताओ। ऑब्वियस सी बात है, स्वेटिंग आना स्टार्ट होती है, पसीना आना स्टार्ट होता है। और वो पसीना आना पता है क्यों स्टार्ट होता है, उसके पीछे का प्रोसीजर क्या है? उसके पीछे का प्रोसीजर है कि आपकी बॉडी जो है वो एनवायरमेंट के साथ एक रेजिस्टेंस क्रिएट कर रही है, चेंज ला रही है। यानी कि वो जैसे आपका जो एनवायरमेंट है उसकी वजह से क्या हुआ, हीट बहुत ज्यादा हो गई, बहुत ज्यादा गर्मी में हो आप, मान के चलो जरूरत से ज्यादा गर्मी होगी तो क्या होगा, आपकी बॉडी ठंडा करना चाहेगी अपने आप को। ठंडा कैसे करेगी, गर्मी में आपको पसीना आता है। सिमिलरली वैसे ही फीवर में पसीना आता है, तो आपकी बॉडी बाहर के टेम्परेचर के साथ रेजिस्टेंस क्रिएट करती है और क्या करती है, पसीने के थ्रू इवेपोरेट करवा के कूल डाउन करवा देती है आपके बॉडी के टेम्परेचर को, यानी बैक टू योर नॉर्मल जो आपका इक्विलिब्रियम है उस पर ले आती है। बाहर का टेम्परेचर गर्म हो गया तो आपकी बॉडी ठंडी कर देती है, उसी टेम्परेचर पे ले आती है जिस टेम्परेचर पे नॉर्मल आप सर्वाइव कर सकते हो स्वेटिंग के प्रोसीजर से। चलो इसका एक और एग्जांपल देता हूं। मान लो आप ठंडे इलाके में चले गए, ठंडे इलाके में चले जाते हो तो ऐसा नहीं है कि आप ठंडे पड़ जाते हो, आपकी बॉडी उस समय भी इक्विलिब्रियम को मेंटेन करती है। कैसे? शिवरिंग करके आपकी बॉडी शिवर करती है। आप देखते हो आप कांपने लग जाते हो, आप एक्चुअल में कांपते नहीं हो, आपकी नसें जो हैं वो सिकुड़ जाती हैं, और जब नसें सिकुड़ जाती हैं वो वाइब्रेट करती हैं, उस वाइब्रेशन से हीट जनरेट होती है, और हीट जो है यानी कि कहते हैं ना रोंगटे खड़े हो गए, वो हीट जनरेट होती है। और जब वो हीट जनरेट होती है तो ऑब्वियस सी बात है कि आपकी बॉडी वापस से गर्माहट लाके उसी टेम्परेचर को, आइडियल टेम्परेचर को मेंटेन करने की कोशिश करती है। यानी इसी प्रोसीजर को हम होम्योस्टेसिस कहते हैं। और ये होम्योस्टेसिस क्या है, नेगेटिव फीडबैक है। नेगेटिव क्यों है? अगर एनवायरमेंट का टेम्परेचर बढ़ गया, यानी कि एनवायरमेंट का टेम्परेचर बहुत गर्मी वाला हो गया, तो आपकी बॉडी क्या करती है, इसको वापस माइनस करती है, इसके अगेंस्ट काम करती है। आपकी बॉडी क्या करती है, ठंडक करने की कोशिश करती है और गर्म नहीं करती है। ऐसा नहीं है कि आप अफ्रीका में चले गए, गर्माहट वाले एरिया में चले गए तो आपकी बॉडी और तप रही है, ऐसा नहीं होता, करेक्ट। आपकी बॉडी ठंडा करने की कोशिश करती है, यानी काउंटर एक्टिंग रिस्पॉन्स देती है, काउंटर, उसको काउंटर करने के लिए। आप ठंड में चले गए तो ऐसा नहीं है कि आपकी बॉडी एकदम जम के मर जाती है, तो बल्कि आपकी बॉडी हीट जनरेट करती है, काउंटर एक्टिंग रिस्पॉन्स है। इसको बोलते हैं क्या, नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म। ये है होम्योस्टेसिस अचीव करने का एक रास्ता। अच्छा, एक और चीज होती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म। अब ये पॉजिटिव फीडबैक क्या होता है, एक चेन रिएक्शन या स्टिमुलेशन अचीव करना। जैसे कि इसका मैं आपको एग्जांपल देता हूं। एक आ, अगर आपने पढ़ा हो हार्मोन है जिसको बोलते हैं ऑक्सीटोसिन, और ये जो ऑक्सीटोसिन है, ये जो हार्मोन है, ये जनरली क्या होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड और you know अलग अलग एक टाइम पीरियड पे रिलीज होता है। जनरली ये जो ऑक्सीटोसिन है ये कब रिलीज होता है? जब फीमेल को लेबर पेन होता है, जब बच्चा होने वाला होता है तो ऑक्सीटोसिन जो है वो हार्मोन रिलीज होता है। अब ये हार्मोन रिलीज क्यों होता है, इसके पीछे का बहुत बड़ा रीजन है। ये हार्मोन जब रिलीज होता है तो विमेन का जो सर्विक्स है या फिर आप कह सकते हो जो वहां की you know veins हैं या जो मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं। जितना वो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं उतना ही इजीली जो बेबी है वो बाहर आ पाएगा। तो ऑक्सीटोसिन निकलेगा, कॉन्ट्रैक्शन होगी, कॉन्ट्रैक्शन होगी, ऑक्सीटोसिन निकलेगा, ऑक्सीटोसिन निकलेगा, कॉन्ट्रैक्शन होगी। यानी कि एक प्रोसीजर है, एक पॉजिटिव फीडबैक लूप है कि एक चीज होने की वजह से दूसरी चीज इनिशिएट होती है और दूसरी चीज होने की वजह से पहली चीज वापस से इनिशिएट होती है। इसे कहते हैं पॉजिटिव फीडबैक लूप। और ये भी कहीं ना कहीं एक चेन रिएक्शन को स्टिमुलेट करता है। बट याद रखिएगा, जब भी मैं होम्योस्टेसिस की बात कर रहा हूं, 99% टाइम मैं नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म की ही बात कर रहा हूं। कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं जहां पे पॉजिटिव फीडबैक लूप भी काम करता है। अब बात करते हैं होम्योस्टेसिस कितने तरीके के। होम्योस्टेसिस जनरली दो तरीके के होते हैं, एक है रेगुलेट और एक होता है कन्फर्म। तो एक होता है कॉन्फॉर्म, एक होता है रेगुलेट। अब बात करते हैं सबसे पहले रेगुलेटर्स कौन होते हैं। देखिए, regulators are those animals that can maintain a constant body temperature and osmotic concentration अगर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अंदर कोई भी चेंज आ रहा है। Generally they are warm blooded animals और एंडोथर्म्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। टेक्निकल भाषा में इन्हें एंडोथर्म्स कहा जाता है, फैंसी वर्ड है। वैसे हम इन्हें वार्म ब्लडेड एनिमल्स कहते हैं। ये देख सकते हैं आप, वार्म ब्लडेड एनिमल्स जितने भी हैं, ह्यूमंस भी वार्म ब्लडेड एनिमल का ही पार्ट है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं, चाहे वो रेप्टाइल्स हों, चाहे वो एम्फीबियंस हों, या फिर वो चाहे फिशेज हों, दे आर जनरली क्या हैं ये, कोल्ड ब्लडेड या फिर एक्टोथर्म्स भी बोला जाता है इन्हें। चलिए अब इस प्रोसीजर को समझते हैं। सबसे पहले रेगुलेटर्स क्या है और रेगुलेट क्या कर सकते हैं और टाइप्स ऑफ रेगुलेशन में क्या-क्या हमें पढ़ना है। यहां पे यह बोला जा रहा है रेगुलेटर्स वो स्पीशीज या वो ऑर्गेनिजम्स हैं जब outside temperature external environment change होता है तो उनको अपने एनवायरमेंट को चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती, वो वहीं रहकर भी काम चला लेते हैं। मेरे कहने का मतलब यहां पर यह है, जैसे अभी हम लोगों ने बात करी, आप अगर ठंडे इलाके में जाते हो जहां पे बहुत ज्यादा आइस है, तो ऐसा नहीं है कि आपकी बॉडी जो है वो और ठंडी हो जाती है, बल्कि काउंटर एक्टिंग रिस्पॉन्स देती है, होम्योस्टेसिस को अचीव करती है। यानी कि आपकी बॉडी क्या करती है, गर्माहट को रेगुलेट करती है, पैदा करती है। इन्हें कहते हैं रेगुलेटर्स। आप बाहर के एनवायरमेंट, जैसा भी एनवायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग हमारी बॉडी अपने आप ठीक होती चली जाती है, खुद से ठीक होती चली जाती है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, दिल्ली, दिल्ली के अंदर ठंड भी बहुत अच्छी पड़ती है, गर्मी भी बहुत तगड़ी पड़ती है, है ना।
कॉन्टिनेंटल इफेक्ट भी है। तो अगर मैं आपसे बोलूं दिल्ली का ठंड हो या गर्मी हो, जैसे मैं हूं, अब इस समय गर्मी पड़ रही है, तो अगर गर्मी पड़ रही है तो ऐसा नहीं है जो मेरी बॉडी है उसमें मैंने कोई मीटर लगा रखा उसको मेरे को ठीक करना पड़ता है। बॉडी ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्सेज ऐसे क्रिएट करती है कि वो रेगुलेट कर लेती है अपने आप, कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करके चलती है। अभी मैं लगाऊंगा तो मेरा बॉडी का टेम्परेचर 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट आ रहा है मान लो, तो यही रहेगा। अच्छा, यही ठंड में मैं अगर चेक करूंगा तो भी मेरी बॉडी का टेम्परेचर ही रहेगा। बॉडी का टेम्परेचर कह रहा हूं मैं, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट का टेम्परेचर नहीं कह रहा हूं। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट का टेम्परेचर चेंज होता चले आएगा, बट मेरे बॉडी का कांस्टेंट टेम्परेचर रहेगा। क्यों? क्योंकि मैं एक रेगुलेटर हूं, मैं एक वार्म ब्लडेड एनिमल हूं, और यही वार्म ब्लडेड एनिमल्स जो हैं वो अपने एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के हिसाब से अपने बॉडी के टेम्परेचर को कॉन्स्टेंटली मेंटेन करते हैं। कैसे? They adjust their body temperatures to metabolic processes and heat production. तो अगर मान लीजिए कोई प्रॉब्लम आ रही है, ठंडे वाले इलाके में आप पहुंच गए हो, शिवरिंग होगी, मेटाबॉलिज्म जो होगा थोड़ा सा तेज हो जाएगा, गर्माहट वाला होगा थोड़ा धीरे, तो अपने हिसाब से काम करता है कि हीट लॉस करना है या हीट को प्रिजर्व करना है। तो ये अपने आप काम करने वाले प्रोसीजर को हम रेगुलेटर्स कहते हैं। रेगुलेटर्स में जैसे कि एक होता है थर्मो रेगुलेशन। थर्मो रेगुलेटर्स मतलब वो जो अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करके रखते हैं, और याद रखिएगा ये एक नेगेटिव फीडबैक लूप है जो मैंने अभी डिस्कस किया। एक होता है ऑस्मो रेगुलेशन। ऑस्मो रेगुलेशन क्या होता है? They maintain a constant osmotic pressure. ये अभी मैं आपको बताऊंगा what is osmotic pressure inside the body by balancing the concentration of fluid and salts. अभी हम पहले सबसे पहले एक चीज समझते हैं, what is osmosis and what is osmotic pressure. ये दो टर्म्स अगर आपको समझ में आ गए तो फिर हम बात करेंगे कि ह्यूमंस में क्या होता है और जनरली फिशेस में क्या होता है। ठीक है, तो आपको पूरा प्रोसीजर समझ में आ जाएगा ऑस्मो रेगुलेशन का। बट क्या कहानी बोली जा रही है, हु आर रेगुलेटर्स? रेगुलेटर्स वो होते हैं जो ऑस्मो रेगुलेट कर सकते हैं अपने आप को, यानी कि कांस्टेंट ऑस्मोटिक प्रेशर रहता है उनकी बॉडी में, कांस्टेंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए सबसे पहले ऑस्मोसिस समझो। देखो ऑस्मोसिस को समझने से पहले आपको समझना पड़ेगा what is a solution. Solution किसे कहते हैं? सबसे पहले आप समझो, साइंटिफिक भाषा में सोल्यूशन का मतलब होता है एक सॉल्वेंट, सॉल्वेंट यानी कि जिसमें कोई चीज घुल सके, और जो चीज उसके अंदर मिक्स करी जा रही है उसे बोलते हैं सॉल्यूट। जैसे ग्लूकोज का पानी बनाया आप लोगों ने, गर्मी में बनाया होगा जनरली, ग्लूकॉन डी पीते हैं हम लोग। पानी एक क्या है? सॉल्वेंट, और उस पानी के अंदर जब हम ग्लूकोज डालते हैं तो वो क्या बन जाता है? ग्लूकोज क्या बनता है? सॉल्यूट, और मिक्स करने के बाद वो क्या बन जाता है? सोल्यूशन। क्या यहां तक क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे क्या बोला जा रहा है, व्हाट इज ऑस्मोसिस? ऑस्मोसिस बोलते हैं कि हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आयन से लो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आयन की तरफ एक मूवमेंट होती है।
हाई कॉन्सेंट्रेशन जहां पे होता है आयंस का, वहां से लो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आयंस की तरफ अगर मूवमेंट होती है, और वो मूवमेंट इसलिए हो पाती है because there is a semi permeable membrane in between. एक सेमी परमिएबल यानी कि ऐसी मेम्ब्रेन जो मूवमेंट अलाउ कर सकती है, ऐसी मेम्ब्रेन है, उस प्रोसेस को हम लोग ऑस्मोसिस कहते हैं। मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं। देखो इस इमेज को देखो आप, इस इमेज के अंदर हम लोगों ने सबसे पहले क्या करा, इस इमेज के अंदर हमने ग्लूकोज ऐड करा, ठीक है। यहाँ पे एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा रखी है, दोनों जो एरियाज हैं यहाँ पे पानी बराबर का है, यहां तक आपको बात क्लियर है। यहाँ पे मैंने ग्लूकोज डाला, ग्लूकोज का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो इस एरिया में यानी लेफ्ट साइड में ज्यादा है, ज्यादा आयंस हैं यहाँ पे, और राइट साइड में जो आयंस हैं वो कम है, आप जानते हैं बात, लेफ्ट में ज्यादा है, हाई कॉन्सेंट्रेशन लेफ्ट में है, लो कॉन्सेंट्रेशन राइट में है। तो ऑस्मोसिस क्या कहता है, ऑस्मोसिस कहता है कि there will be a movement from right to left, right से लेफ्ट की तरफ एक मूवमेंट स्टार्ट होगी आयंस की, और वो कब तक होगी, जब तक दोनों जगह होम्योस्टेसिस ना आ जाए, तब तक दोनों जगह बराबरी ना आ जाए, ऐसा बराबर हो जाए दोनों फिर रुक जाएगा वो। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कांस्टेंट प्रोसीजर, ये चलता रहता है, ऑस्मोसिस होता ही रहता है। अच्छा, अब मुझे एक बात बताओ, मैं चाहता हूं कि इसी जो लेफ्ट वाला है, इसी लेफ्ट वाले में हाई कॉन्सेंट्रेशन रहे और राइट में ग्लूकोज के जो आयंस हैं वो शिफ्ट ना हो। पहले तो मैं अगर छोड़ दूं नेचुरली एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा के तो, तो चले ही जाएगा अपने आप, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, ऑस्मोसिस हो जाएगा। बट अगर मैं चाहूं ये ना हो और ये रुक जाए, किसी भी सूरत में इसको रोक दिया जाए, तो क्या करना चाहिए अब बताओ। तो क्या करो, राइट हैंड साइड से ऊपर से प्रेशर दो। अगर आप राइट हैंड साइड से ऊपर से एक प्रेशर दोगे तो होगा ये कि एक मिनिमम प्रेशर आपको देना पड़ेगा ताकि ये ऑस्मोसिस का प्रोसीजर रुक जाए, और उस मिनिमम प्रेशर को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर। यानी वो मिनिमम प्रेशर जिससे ऑस्मोसिस का प्रोसीजर रुक जाता है और हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन नहीं जा पाता है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के होते हुए, उस प्रोसीजर को बोलते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर का लगाना। तो ऑस्मोटिक प्रेशर अगर लगेगा, मिनिमम प्रेशर जो लगेगा उस प्रोसीजर को रोकने के लिए, उसको बोलो ऑस्मोटिक प्रेशर। जैसे फाइनली अगर आप इसमें देखो, जनरली इस वाले में राइट में हाई कॉन्सेंट्रेशन है, लेफ्ट में कम कॉन्सेंट्रेशन है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगी है, तो मुझे बताओ होगा क्या, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूवमेंट होगा अगर ऑस्मोटिक प्रेशर अप्लाई नहीं करा जा रहा है। बट अगर मैं यहां पे ऑस्मोटिक प्रेशर अप्लाई कर दूं तो फिर क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है कि यहां पे ये मूवमेंट रुक जाएगी, यानी कि मूवमेंट को रोका जा सकता है अगर ऑस्मोटिक प्रेशर लगाया जाए।
तो इनको क्या कहते हैं फिर, जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं, कोल्ड ब्लडेड वालों को बोलते हैं एक्टोथर्म्स। अब एक्टो, जो ये एक्टोथर्म्स हैं, याद रखना, they are cold blooded and they are dependent upon outside source to regulate their body temperature. मेरे कहने का मतलब क्या है, दे आर कन्फॉर्मर्स, यानी कि दे कैन नॉट रेगुलेट। सो जैसे फॉर एग्जांपल साइबेरिया में एक पक्षी रहता है, ठंड पड़ी, बहुत ज्यादा कोल्ड हुई, मान लो इसकी बॉडी का जो टेम्परेचर है इसको मिनिमम चाहिए ठंड वाले माइनस टेन डिग्री सेल्सियस पे ही जिंदा रह पाती है। फॉर एग्जाम्पल हम मान के चलते हैं माइनस टेन डिग्री सेल्सियस पे ही ये जिंदा रह पाएगी, एक पक्षी है। अब अगर मान लो वहां पे माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस हो गया तो ये मर सकती है, ये जिंदा नहीं रह पाएगी। तो फिर इसको क्या करना पड़ेगा, इसको दूसरी जगह जाना पड़ेगा, यानी कि इसको माइग्रेट करना पड़ेगा उस जगह की तरफ जहां पे माइनस टेन डिग्री एनवायरमेंट में बाहर की तरफ हो। दोबारा से समझिए, यहीं पे ह्यूमंस का एग्जांपल लो। ह्यूमंस ठंड में जा रहे थे, यानी कि जब कोल्ड एनवायरनमेंट में जा रहे थे और जब वार्म एनवायरनमेंट में जा रहे थे, तो कोल्ड जाते वक्त उनकी बॉडी कांस्टेंट टेम्परेचर मेंटेन कर रही थी, वार्म में है तब भी कांस्टेंट टेम्परेचर है। क्यों? क्योंकि वी आर रेगुलेटर्स। ठंड पड़ी दिल्ली में, गर्मी पड़ी, मैं तो यहीं का यहीं हूं, मेरी बॉडी अपने आप चेंज होती जा रही है, रेगुलेट करती जा रही है। पर यहीं पे अगर आप सोचो मैं कन्फॉर्मर होता तो मुझे क्या करना पड़ता, मेरे शरीर का टेम्परेचर फिक्स है, मेरे शरीर का टेम्परेचर नहीं चेंज होगा, आउटसाइड टेम्परेचर मुझे ऐसा ढूंढना पड़ेगा जो मेरे शरीर के टेम्परेचर से मैच हो जाए। मेरे कहने का मतलब है यहां पहले वाले केस में बाहर का टेम्परेचर चेंज हो रहा था, उसके अकॉर्डिंग मेरे अंदर का टेम्परेचर में वेरिएशंस आते थे, अपने आप वेरी कर रहा था। यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर मेरे अंदर का टेम्परेचर फिक्स है। कन्फॉर्मर्स उसी टेम्परेचर पे रह सकते हैं जिस टेम्परेचर पे उनकी बॉडी अडेप्टेड है। तो मान लीजिए अगर मेरी बॉडी अडेप्टेड है 30 डिग्री सेल्सियस पे, मैं इसी में ही जिंदा रह पाऊंगा। मुझे 30 डिग्री सेल्सियस का फिर कोई ऐसा एरिया ढूंढना पड़ेगा जहां पर मैं जिंदा रह पाऊं। तो यही जनरली सारी बर्ड्स करती हैं जो माइग्रेट करती हैं। क्यों वो माइग्रेट करती हैं? क्योंकि जहां पे वो रहती हैं उनको वो टेम्परेचर नहीं मिल पाता, तो फिर वो दूसरी जगह पे वो टेम्परेचर ढूंढती हैं, इसलिए वो माइग्रेट करती हैं। अच्छा, मान लीजिए कोई बहुत बड़ा जानवर है जो माइग्रेट ही ना कर पाए, जैसे पोलर बियर, ये माइग्रेट तो नहीं कर सकते। पोलर बियर अगर आर्टिक से भागता हुआ आया अभी कोई ऐसे टेम्परेचर की तरफ जहां पे वो रह सके, क्योंकि मान लेते हैं, मैं एग्जाम्पल के रूप में कह रहा हूं कि मान लो वो बियर भाग के आया भी तो वो तो नहीं आ पाएगा, तो फिर वो क्या करता है, सस्पेंड कर लेता है अपनी स्टेट को। सस्पेंड मतलब अपने फंक्शंस को दबा लेता है, जैसे कि हम लोगों ने बात कर रखा है पहले से, हाइबरनेट।
Aestivate, torpor, dormancy वाली कंडीशंस में चले जाता है। कहने का मतलब क्या है, कन्फॉर्मर्स के पास दो तरीके होते हैं। अगर कंफॉर्म करना है बाहर के टेम्परेचर के साथ, बाहर के एनवायरनमेंट के साथ, तो दो ही तरीके हैं। पहला क्या है कि आप क्या कर लो, आप दूसरा एनवायरनमेंट वैसा ही ढूंढ लो जैसा आपके बॉडी का टेम्परेचर है, या एक और तरीका है, अगर आप नहीं कर सकते हो माइग्रेट, तो सस्पेंड कर लो अपने बॉडीली फंक्शंस। क्यों? क्योंकि आपको खाना पीना तो अभी मिलेगा नहीं। सो यही मेटाबॉलिक डिप्रेशंस वाली कंडीशन जो है ये क्रिएट करी जाती हैं बाय द कन्फॉर्मर्स। अब जैसे ये देखिए, lizards as chameleon bask in sunlight during the winter season. Winter season में आप देखोगे लिजार्ड जो है वो गर्माहट वाले एरिया में यू नो रहने का पसंद करती हैं, जैसे सन बाथ लेती हैं। क्यों? क्योंकि उनकी बॉडी ठंडी पड़ रखी है, तो फिर वो थोड़ा अपनी बॉडी को टेम्परेट मेंटेन करती हैं। तो ये जनरली आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। चलिए एक और कंफर्म का एग्जांपल देखिए, डायापॉज। डायापॉज क्या होता है? सस्पेंशन ऑफ ग्रोथ, यानी कि जैसे ही, जैसे फॉर एग्जांपल प्लांट्स हैं, रिपीटेड ड्रॉट्स फेस कर रहे हैं, ये देख रहे हैं रिपीटेड ड्रॉट्स आती रहती हैं यहाँ पे, तो कुछ समय बाद इनकी बॉडी में अडेप्टेशन आ जाता है। जैसे कि हम लोगों ने पहले भी एक आंसर में पढ़ा था एब्सिसिक एसिड, इनकी बॉडी में एक इस तरीके की चीज आ जाती है कि ये अपनी डेवलपमेंट को डिले कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इन्हें पता है कि हर छह महीने बाद यहाँ पे ड्रॉट पड़ता है, सूखा पड़ता है, तो छह महीने पहले छह महीने ये ग्रोथ के फेज में रहेंगे, हार्मोन्स वार्मोन्स ज्यादा रिलीज करेंगे। अगले छह महीने ये डॉर्मेंसी वाली कंडीशन में चले जाते हैं, इसको बोलते हैं डॉर्मेंसी डायापॉज। डायापॉज में क्या करते हैं, डिले कर देते हैं अपनी डेवलपमेंट को, सस्पेंशन कर लेते हैं अपनी ग्रोथ का रेगुलर और रिकरिंग पीरियड्स में। और ये क्यों करते हैं? ताकि वो सर्वाइव कर सके अनफेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशंस में, जो कि आप देखेंगे जनरली डेजर्ट प्लांट्स करते हैं। और होम्योस्टेसिस का जो एक और एग्जाम्पल है कंफॉर्म का, वो क्या है? जैसे कि हाइबरनेशन, एस्टिवेशन, ये भी एक तरीके के क्या कन्फॉर्मर्स हैं। क्यों? क्योंकि अगर ये नहीं कर पा रहे हैं तो इनको सस्पेंशन वाली कंडीशंस में जाना पड़ेगा। If they are unable to migrate to avoid the stress, escapes in time और सस्पेंड, एलिमिनेट नहीं, हाइबरनेट करते हैं, आप जानते हैं कुछ बॉडीली फंक्शंस। चलिए क्वेश्चन है, why had these conformers not evolve to become regulators? क्योंकि थर्मो रेगुलेशन बहुत ज्यादा एनर्जेटिकली एक्सपेंसिव फॉर्मूला है, बहुत ज्यादा एनर्जी खर्च होती है और हीट लॉस और हीट गेन जो है फंक्शन ऑफ सरफेस एरिया है। और आप देखेंगे that is why very small animals are rarely found in polar regions. तो the whole point is energy expensive procedure है, इसलिए ये कोल्ड ब्लडेड वाले आज तक वार्म ब्लडेड वाले नहीं बन पाए हैं। होम्योस्टेसिस में रेगुलेटर्स वर्सेस कन्फॉर्मर्स, जल्दी से देखिए, regulators have the ability to maintain own body temperature homeostasis, और conformers do not have the ability to maintain their own body temperature. ये बात बिल्कुल ध्यान से रखिएगा। इन्हें एंडोथर्म्स कहते हैं, इन्हें एक्टोथर्म्स कहते हैं। ये ऑस्मो रेगुलेट और थर्मो रेगुलेट कर सकते हैं, they can not do all this. Birds and mammals ये कर सकते हैं, reptiles, fish, amphibians, invertebrates conformers की कैटेगरी में आते हैं। चलिए अब आपकी लर्निंग को समझते हैं, कुछ क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व करते हैं और देखते हैं आपने कितना सीखा अभी तक। With reference to ecological succession, Consider the following statement. Succession would occur faster in areas existing in the middle of the large continent. बिल्कुल सही बात है, जैसा मैंने आपको बताया। Unlike in primary succession, secondary succession starts on a well developed soil already formed at the site. बिल्कुल सही है, प्राइमरी सक्सेशन में सॉइल नहीं बनती है क्योंकि फर्स्ट टाइम होता है। सेकेंडरी सक्सेशन में ऑलरेडी प्राइमरी सक्सेशन की बनी हुई सॉइल मौजूद होती है। Lichens initiate ecological succession even on a bare rock, बिल्कुल सही है, लाइकेन्स पायनियर कम्युनिटी होती है, so answer is all. Consider the following about succession. While biotic components drive allogenic, गलत। बायोटिक क्या करते हैं? ऑटोजेनिक। और volcanic eruptions, floods and meteor strikes can trigger autogenic succession. Sorry, second is also wrong. Correct पूछा है नन, क्योंकि याद रखना ऑटोजेनिक कहां से होता है? बायोटिक की वजह से, और एलोजेनिक क्या होता है? अबायोटिक की वजह से। In ecological terminology what are sere? Sere क्या होता है? Entire sequence of community that successfully change in a given area. याद करिए वो सारे transitional areas. Ecological succession is characterized by, ecological succession कैसे पता चलेगा हो रहा है? प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी बिल्कुल, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ फूड वेब्स बढ़ेंगे, हाँ एक जानवर कई जानवर को खाएगा। Decreased niche requirement, sorry increased niche, increase niche बढ़ेगा जब जब इकोलॉजिकल सक्सेशन बढ़ेगा। One and two is the answer. Each seral community is characterized by shifting on nutrients from the reservoir, बिल्कुल सही है। इंक्रीज इन बायोडाइवर्सिटी बिल्कुल सही है। इंक्रीज इन इकोलॉजिकल स्टेबिलिटी। कह रहे हैं सीरियल कम्युनिटी हमें कैसे पता चलेगी? जैसे जैसे सीरीज बढ़ेगी आगे, जैसे जैसे सीरीज आगे बढ़ेगा डेवलपमेंट होगी, डेवलपमेंट होगी तो न्यूट्रिएंट भी शिफ्ट होंगे, बायोडाइवर्सिटी भी बढ़ेगी और इकोलॉजिकल स्टेबिलिटी भी बढ़ेगी। Consider the following statement. Catabolism is when bacterial and fungal enzymes degrade detritus into simpler inorganic substances. The competitive exclusive principle states that no two species with the same fundamental niche indefinitely occupy the same habitat. Succession is a universal process of directional change in vegetation on an ecological time scale. सबसे पहले बात करते हैं कैटाबॉलिज्म की। कैटाबॉलिज्म का मतलब क्या होता है दोस्तों? कैटाबॉलिज्म का मतलब होता है जब कभी भी बैक्टीरिया और फंगी जो बड़े सब्सटेंसेस होते हैं उनको सिंपलर सब्सटेंसेस में तोड़ देते हैं। जब कभी भी मैं आपसे बोलूंगा कि बड़ा सब्सटेंस है, बड़े सब्सटेंस को छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ दो, कैटाबॉलिज्म। और अगर मैं आपको बोलूं कि छोटे-छोटे सब्सटेंसेस को जोड़ के एक बड़ा सब्सटेंस बना दो, एनाबॉलिज्म। एनाबॉलिज्म में एनर्जी खर्च होती है, कैटाबॉलिज्म में एनर्जी मिलती है। तो यहां पे क्या बोला जा रहा है? Catabolism is when bacterial and fungal degrade detritus into simpler inorganic substances. हाँ आप बोल सकते हो बिल्कुल सिंपलर सब्सटेंसेस में तोड़ता है, कैटाबॉलिज्म है। Competitive exclusion principle, competitive exclusion principle बहुत इंपॉर्टेंट है। वो कहता है no two species with the same fundamental niche सेम, सिमिलर नहीं है, indefinitely occupy the same habitat, ये भी बात बिल्कुल सही है। कहते हैं सक्सेशन एक यूनिवर्सल प्रोसेस है डायरेक्शनल चेंज का, हाँ डायरेक्शनल इकोलॉजिकल टाइम स्केल पे बिल्कुल सही है। इनकरेक्ट पूछा है, कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, none is the answer. Which of the following is incorrect, यहाँ पे पूछा है। Overall ecological stability in secondary succession is relatively lower than in the primary. Ecological stability secondary में कम होती है प्राइमरी से, गलत, सेकेंडरी में ज्यादा होगी क्योंकि न्यूट्रिएंट्स अवेलेबिलिटी है। The life time of secondary is far lesser, हाँ बिल्कुल सही है। Secondary succession is observed on a newly formed part of the river delta, गलत, पहली बार नहीं हो रहा है सक्सेशन, सेकेंडरी हमेशा बाद में होता है। सो, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, which of the following is incorrect, one and three is incorrect. In the grasslands trees do not replace the grasses as a part of an ecological succession. कह रहे हैं कि ट्रीज जो हैं वो ग्रासेस को कब रिप्लेस नहीं कर पाएंगे। जैसे ये घासें हैं, आप जानते हो घासों के बाद क्या बनता है, ट्रीज बनते हैं, और यही सक्सेशन है। तो ऐसा कब होगा कि घास घास ही रह जाए और ट्रीज ना बने? जब जंगल में पानी की कमी हो तो पेड़ नहीं बन पाएगा, या फिर आग लगती रहती हो तो बड़े पेड़ नहीं हो पाएंगे। Water limits and fire. The vegetation of savanna consist of grassland with scattered small trees. सबसे पहले बात हो रही है सवाना की, सवाना यानी कि ग्रासलैंड की बात हो रही है, और कौन सा ग्रासलैंड की बात हो रही है, अफ्रीका में पाए जाने वाले ग्रासलैंड की, जहां पे पानी की कमी होती है। ग्रासलैंड्स का मतलब ही है कि मॉइस्चर का कंटेंट लिमिटेड होता है। स्मॉल ट्रीज हैं, एक्सटेंसिव एरियाज हैं जहां पे ट्री ही नहीं है। In such areas generally kept in check. अच्छा, कौन इनको चेक में रखता है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। फायर, बिल्कुल, savannas are meant to burn, savannas बोले जाते हैं, they are always meant to burn, यानी कि आग लगनी जरूरी होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कुछ महीनों बारिश होती है, कुछ महीने बारिश नहीं होती, सीजनल रेनफॉल होती है, छह महीने बारिश, छह महीने बारिश नहीं। जब बारिश नहीं होती तो फिर क्या होता है, ट्रीज अपनी लीव्स को क्या कर देते हैं, शेड कर देते हैं, डेसिडुअस प्लांट्स मिलेंगे आपको, ट्रीज अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं। दूसरा क्या होता है, ग्रोथ को रोक लेते हैं, सीजनल रेनफॉल होती है, और सूखा पड़ने की वजह से वहां पे पत्तियों में मॉइस्चर का कंटेंट कम होने की वजह से आग लगने की भी पॉसिबिलिटी हो जाती है। फॉरेस्ट फायर याद रखना नेचुरली भी हो सकता है। अच्छा, ग्रेजिंग हर्बीवोर्स, हाँ बिल्कुल, वहां पे बहुत सारे हर्बीवोर्स होते हैं जो उन पत्तियों को खाते हैं, उससे भी चेक रखा जाता है। सो आंसर है टू थ्री फोर। अच्छा, सॉइल की प्रॉपर्टीज से कोई लेना देना नहीं है, सॉइल की प्रॉपर्टीज से वहां की वेजिटेटिव ग्रोथ पे फर्क पड़ेगा, किस तरीके की वेजिटेशन होगी उस पर फर्क पड़ेगा, ना कि वहां की वेजिटेशन को रोकेगा वो। और वहां के एनिमल्स और टर्माइट्स, वहां के जानवर जो हैं वो इसको रोकते नहीं है, बल्कि वहां के खाने वाले जानवर जो हैं वो इसको रोकते हैं, ग्रेजिंग हर्बीवोर्स रोकते हैं। सो आंसर है two three and four. In nature which of the following is are are most likely to be found surviving on a surface without soil. Soil के बिना कौन कर सकता है? 2021 का यूपीएससी का क्वेश्चन है। क्या लाइकेंस कर सकते हैं, क्या मॉस कर सकता है, मशरूम कर सकता है, या फर्न कर सकता है? अब देखो ये यूपीएससी का क्वेश्चन है इकोलॉजिकल सक्सेशन से। कैसे? जैसे आपने लाइकेंस तो पढ़ा है, मॉसेस तो पढ़ा ही है, ये तो आप जानते ही हो कि two and three is the answer, यानी ये तो बेयर रॉक पे भी कर सकते हैं ना, अब आप बोलो ये कैसे मेरे को आप बता रहे हो सर, ये आपने तो पढ़ाया नहीं। अरे मैंने बताया अभी कि लाइकेंस और मॉसेस क्या है, पाइनियर हैं। अब आप दिमाग लगाओ, इंटर रिलेट करो, ये पाइनियर हैं तो बेयर रॉक पे कर सकते हैं, सॉइल तो होती नहीं उस समय, तो बिना सॉइल के भी तो रह सकते हैं लाइकेन एंड मॉस। तो टू और थ्री तो हंड्रेड परसेंट होगा ही होगा। अब टू और थ्री कौन से ऑप्शन में है बताओ? ए में है क्या टू? नहीं है। इसमें थ्री नहीं है, इसमें टू नहीं है, तो आंसर तो वही है ना। चाहे तुम्हें ये पता है नहीं पता है कि मशरूम होता है नहीं होता है फर्न, मैं आपको सिर्फ इतना समझाना चाह रहा हूँ, यूपीएससी में जो अपनी एग्जिस्टिंग नॉलेज है ना उसको थोड़ा दिमाग लगाओगे तो आंसर निकल जाएगा एलिमिनेशन से। यूपीएससी चाहता भी नहीं था कि तुम्हें फर्न और मशरूम के बारे में कुछ पता हो, तुम्हें बस इतना पता हो कि पाइनियर में लाइकेन एंड मॉस होते हैं और पाइनियर जो होते हैं पहली बार बेयर रॉक में होते हैं और वहां पे सॉइल नहीं होती, तब भी काम बन गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, असर्शन एंड रीजनिंग का है, mammals and the birds are able to survive in a wide range of climatic conditions ecosystem. Why? Because they are endotherms. और एंडोथर्म्स जो होते हैं वार्म ब्लडेड होते हैं, और वार्म ब्लडेड के पास जो एरिया है बड़े एरिया में सर्वाइव कर सकते हैं क्योंकि रेगुलेट कर सकते हैं अपने टेम्परेचर्स को। और mammals and birds are endotherms, yes ये बिल्कुल सही है। And mammals and birds are warm blooded animals, सही है। Assertion and reasoning correct. Hibernation and aestivation refer to temporary movements of organism from stressful habitat to a more hospitable area. नहीं, हाइबरनेशन और एस्टिवेशन तो सस्पेंशन होता है वहीं पे उसी एरिया में। टेम्पररी मूवमेंट क्या होता है? माइग्रेशन, तो ये तो गलत हो गया। Diapause is animal dormancy due to adverse environmental condition, ये सही है बिल्कुल। इनकरेक्ट पूछा है, answer is one only. Consider the following statements with regard to ecological succession. Succession जो पानी के अंदर होता है उसको जिरार्क बोलते हैं, नहीं उसको क्या बोलते हैं? हाइड्रार्क, तो पहला गलत हो गया। एक्वेटिक इकोसिस्टम में पाइनियर स्मॉल फाइटोप्लांकटन है, बिल्कुल सही है। क्लाइमेक्स हाइड्रोफाइट्स के समय रीच हो जाता है, नहीं, चाहे पानी हो चाहे कहीं हो, फॉरेस्ट इज द क्लाइमेक्स, तो one and three is the incorrect, पूछा भी इनकरेक्ट है। Process of successful establishment of a species in a new area is ecdysis, आप जानते हो। क्लाइमेक्स आप पढ़ चुके हो, इन्वेजन के बारे में आपको बता चुका हूं। माइक्रोसीरी क्या होता है वो भी देख लो। माइक्रोसीरी क्या है? ऑल कम्युनिटीज सेराई और climax in particular micro habitat support a sequence of population forming a microseries. अब ध्यान से सुनिएगा, कहने का मतलब क्या है, जब एस्टैब्लिशमेंट हो रहा होता है यानी कि पाइनियर से आप यू नो सीरियल में आते हो, सीरियल से आप क्लाइमेक्स में आते हो, और ये जो सीरीज की सारी स्टेजेस होती हैं सेरे, इस समय जब सक्सेशन का प्रोसीजर हो रहा होता है प्लांट्स के साथ, तो एक होती है मेजर कम्युनिटी, मेजर तो डेवलपमेंट हो ही रही होती है, बट इस मेजर के साथ साथ बहुत सारी माइक्रो हैबिटेट्स भी डेवलप होते चलते हैं, छोटे छोटे, उनको बोलते हैं माइक्रो सेरे। और यही micro series minor successional sequences हैं that occurs within a larger community. यानी कि देखो पेड़ जब चेंज हो रहा है तो पेड़ के साथ छोटी छोटी चींटियों के अंदर भी चेंजेस आ रहा है, वो है माइनर सीक्वेंस, माइनर बहुत छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में बदलाव आ रहा है, इसको बोलते हैं माइक्रोसेरे।
ड्रॉट, अब बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, देखिए drought killed all the plants, drought की वजह से काफी सारे प्लांट्स खत्म हो जाते हैं और विंड और सम बर्ड्स की वजह से वहां पे नए प्लांट्स स्प्राउटिंग होना स्टार्ट होते हैं। बताओ कौन कौन से सक्सेशन यहाँ पे लगे हैं। सबसे पहला, ड्रॉट की वजह से फार्मलैंड खराब हुआ, ड्रॉट की वजह से हुआ तो यहाँ पे याद रखना सेकेंडरी सक्सेशन स्टार्ट हुआ है, पहला तो हो गया। फिर विंड की वजह से और बर्ड्स की वजह से वहां के नियर बाय वाले उनकी वजह से ये स्टार्ट हुआ है, तो यानी कि ऑटोजेनिक एंड एलोजेनिक दोनों प्रोसीजर यहाँ पे हैं। प्लस क्योंकि ये आ, आप नोटिस करोगे कि बर्ड्स और विंड दोनों की वजह से तो ऑटोजेनिक एलोजेनिक है, बट ऑप्शन में तो सिर्फ एलोजेनिक है, तो ऑब्वियसली थर्ड भी सही है। न्यू प्लांट्स स्टार्टेड स्प्राउटिंग, नए प्लांट्स जो हैं वो बढ़ना स्टार्ट हो गए हैं, तो ऑटोट्रॉफिक भी है। मेरे कहने का मतलब two three four is the answer, primary succession नहीं है अगर आप समझ पाए हैं तो। चलिए प्रोसेस और डेफिनेशन देखिए। Nudation, development of a site inhabited by pioneer species, सही है। एक्सेस कॉलोनाइजेशन, सक्सेसफुल एस्टैब्लिशमेंट, बिल्कुल सही है। Aggregation, increase in the population of well establishment, ये भी बिल्कुल सही है। सो आंसर पूछा था all. Conform, increase in metabolism, regulate shivering in winters to generate heat, बिल्कुल सही बात है। रेगुलेट का मतलब है शिवरिंग इन विंटर्स, जब हमारी बॉडी में शिवरिंग होती है तो वो रेगुलेशन है। Aestivation, earthworms in desert areas to prevent water loss, ये भी एक एस्टिवेशन का तरीका है, सही है। Osmoregulate filtration by kidneys, yes kidneys perform the osmoregulation वाला ही procedure. So answer is two three and four. Conform increase in metabolism नहीं, कंफर्म में मेटाबॉलिज्म इंक्रीज नहीं हो पाता है, तभी तो उनको अपने एरिया से छोड़ करके कहीं जाना पड़ता है। चलिए, very small animals are rarely found in polar regions, बिल्कुल सही बात है। Thermoregulation is energetically expensive, yes both A and R is correct, मैं पहले ही आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। Very small animals are rarely found in polar regions, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, पिछली बार की तरह, पिछले क्वेश्चन की तरह। Since small animals have a relatively small surface area to volume ratio, नहीं, स्मॉल एनिमल्स का एलन रूल के हिसाब से क्या होता है, large surface area to volume ratio, इस वजह से उनकी बॉडी में हीट रुकती नहीं है और वो बह जाती है और निकल जाती है एक्सेस होने की वजह से, इसलिए वो जिंदा नहीं रह पाए। So both sorry assertion is correct but your reasoning is false. आप देख सकते हो, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, आपको समझ में आएगा कि ये एक छोटा बॉक्स है, ये एक बड़ा बॉक्स है। देखने में आपको ऐसा लगेगा कि बड़े बॉक्स का सरफेस एरिया ज्यादा है तो हीट लॉस यहाँ पे ज्यादा होनी चाहिए, जबकि ये एक छोटा एरिया है तो हीट लॉस यहाँ पे कम होनी चाहिए। बट अगर मैं सरफेस एरिया टू वॉल्यूम की बात करूं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, surface area to volume ratio check करो तो सरफेस एरिया टू वॉल्यूम इसका सिक्स है, इसका वन है, यानी कि इसमें हीट लॉस कम होगा जबकि इसमें हीट लॉस ज्यादा होगा। जबकि ये छोटा जो क्यूब है बिल्कुल किसकी तरह है, छोटे चूहे की तरह, और ये बड़ा बॉक्स जो है बिल्कुल बड़े कुत्ते की तरह है, तो कुत्ता वहां पे सर्वाइव कर जाएगा, ये नहीं सर्वाइव कर पाएगा।
सो गाइज, अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं प्लीज आप मेरे Telegram चैनल पे आइए, Telegram लिंक पे आप क्लिक करिए, बात करिए मुझसे। एंड इवन अगर आप चाहते हैं तो जीमेल पे भी मेरे को मैसेज कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, प्लीज मेरे से बात करिए। इवन डिस्क्रिप्शन में भी सारी आपको डिटेल्स दे रखी हैं, WhatsApp डिटेल्स भी हैं। जो भी डाउट्स हैं प्लीज कंफर्म करिए, पूछते चलिए, रिवाइज करते चलिए। And I will see you again with the next lecture very soon. Thank you so much.